ये तो फेमस स्टॉक है टाइटन, मैं इसको एक बार चार्ट पे देख लेता हूँ, राइट। टाइटन क्या ये सच में ऐसा था? हाँ देखो, ओपन इक्वल्स टू हाई है, ओपन इक्वल्स टू हाई है तो एक रेड कैंडल ये मुझे बना के दे रहा है, राइट। वो स्टॉक लेके आओ जिसका ओपन प्राइस, ओपन प्राइस अगर लो के इक्वल है, मतलब ओपन प्राइस अगर लो के इक्वल है तो हम उस, उस स्टॉक को बाई करेंगे। सिंपल से ये हमारा स्ट्रैटेजी है। आरबीएल बैंक को देख लेता हूँ। आरबीएल बैंक क्या सच में जो लास्ट ईयर ऑफ trading था 2023 पे, तो क्या ग्रीन कैंडल बनाया था ओपन इक्वल्स टू लो? देखो ओपन इक्वल्स टू लो बनाया, तो ये सिंपल सा हमारा एक, एक, एक पॉइंट जो कैप्चर कर पा रहे थे 271, मतलब 8 पॉइंट का हम इजिली कैप्चर कर पाए। अगर रेंज देखते हैं ना, मतलब वीक टू वीक का रेंज देखोगे 271 का एंट्री प्राइस है एंड लेट से 284 का है। Filter data frame and write to CSV, right. इसको आप डेली, मतलब जितना अगर आप trading पे like end of the day, end of the day अगर भाव कॉपी डेटा को रिट्रीव करना चाहते हो, देखना चाहते हो, तो ये आपका फॉर्मूला आप इसको डेली बेसिस पर रन करके स्टॉक एनालिसिस कर सकते हो। एक और स्टॉक चूज कर लेता हूँ, हिंदुस्तान जिंक, राइट। क्या जो हमारा जो एनालिसिस है ये हिंदुस्तान जिंक सही बता रहा है, राइट। मतलब open equals to low price क्या है, देखो है तो open equals to low price है। अगर इस पॉइंट पे अगर हम बाई करते हैं 313 पे बाई करते and stop loss like it's इस पॉइंट पे 310 पे, मतलब 6 से 7 पॉइंट का स्टॉप लॉस, और जो हमें, हमें एक्चुअल पे जो अर्निंग होता पॉइंट गेन करते 313 एंड लेट से 322, मतलब मोटा मोटी आपके पास 9 पॉइंट का आप कैप्चर कर पाए, right. Hello everyone, welcome to the algorithmic trading YouTube channel. जो हमारा series चल रहा है learn Python for algorithmic trading, आज इसका नाइन्थ पार्ट है और इस पार्ट पे हम फोकस करेंगे रीड ऑपरेशन, राइट ऑपरेशन कैसे फाइल में करते हैं with the help of Python, right. तो सिंटेक्स कैसा होगा, कैसे हम अचीव करेंगे, मल्टीपल पैकेजेस को कैसे इंपोर्ट करते हैं, तो वो सारा स्टडी आज हम इस वीडियो पे करेंगे। ऑलराइट, तो फाइल जो हमारा है, फाइल को कैसे रीड करना है, कैसे राइट करना है, तो वो सारा सिंटेक्स हम पाइथन के थ्रू अचीव करेंगे। और साथ में क्या है ना, हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा इस वीडियो पे, रीड राइट ऑपरेशंस पे, पर इसके साथ भी हम काफी इंडिपेंडेंट जो टॉपिक है, छोटे-छोटे टॉपिक है, साथ में मैं उसको भी कवर करता जाऊंगा, राइट। पहला जो एग्जांपल है हमारा, देखो देखो मल्टीपल क्वेश्चंस है, मैं ऑलरेडी क्वेश्चन सारा, अ, लिख दिया हूँ, कुछ स्ट्रैटेजीज भी हम इस वीडियो के एंड में स्ट्रैटेजीज बनाना भी सीखेंगे, कैसे हम डेटा को रीड करते हैं, O H L C data कैसे होता है, राइट, एंड उसमें से बाई सिग्नल कैसे जनरेट करना है, क्या स्ट्रैटेजी कैसे इंप्लीमेंट करना है, तो सारा चीज का आंसर इस वीडियो पे हमारा हो जाएगा, राइट।
तो एक छोटा सा ओवरव्यू देख लेते हैं कि आज हम इस वीडियो से क्या-क्या सीखेंगे, राइट। तो मेजर जो हमारा जो टॉपिक रहेगा उसमें हम रीड और राइट ऑपरेशन तो इजीली सीखेंगे, राइट। साथ में कुछ इंडिपेंडेंट और छोटे-छोटे जो टॉपिक है, मैं क्या करूंगा ना कि इसको इंडिपेंडेंट कैरी करना, एक नया वीडियो पे बनाना, वो टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। तो मैं एक छोटे-छोटे जो जहां पर इंपॉर्टेंट है, राइट, जहां पर मैं यूज करूंगा, साथ में उसको एक एक्सप्लेनेशन भी देते जाऊंगा, ताकि क्या होगा कि एक ही वीडियो पे हमारा सारा हो जाए। तो डेटा फ्रेम क्या होता है, मतलब data frame in the sense कि क्या डेटा स्ट्रक्चर होना चाहिए हमारा टेक्स्ट फाइल को रीड करने पे, राइट करने पे, डेटा फ्रेम का क्या रोल है, फाइल टाइप क्या होता है वर्सेस डेटा टाइप क्या होता है। नेक्स्ट है हमारा फाइल एक्सटेंशंस क्या होता है। अगर एक टेक्स्ट एक टेक्स्ट फाइल पे मल्टीपल टेक्स्ट रिटर्न है तो हम उसको सेपरेट कैसे करते हैं, तो उसके बारे में हमें यह आंसर मिलेगा, राइट। फिर data stored in tabular format पे क्या होता है, क्योंकि अभी तक जो मैं आप लोगों को पढ़ाया हूँ ना वो सारा वन डायमेंशनल है, मतलब डेटा एक सीक्वेंस में ही सारा स्टोर्ड है। अब क्या हो रहा है, डेटा इस टेबुलर फॉर्मेट पे स्टोर्ड है, तो हम उसमें कैसे रीड राइट ऑपरेशंस होता है, राइट, कैसे हम इसको अपडेट कर सकते हैं, तो वो सारा चीज़ को आंसर करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो पे, राइट। जो हमारा नेक्स्ट है how to use third party library, right, ये इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सपोज करो हमारा जो Python प्रोजेक्ट है उसमें मैं इंडिपेंडेंट लाइब्रेरीज है, राइट, ओपन सोर्स लाइब्रेरी है, अगर मैं इसको यूज़ करना चाहता हूँ तो कैसे यूज़ कर सकता हूँ, इंपोर्ट पैकेजेस कैसे कर सकता हूँ। इंपोर्ट पैकेजेस मतलब अगर आप एपीआई के थ्रू किसी ब्रोकर से कनेक्ट होते हो तो आपका ज़ेरोधा एपीआई हो गया, आपका धन एपीआई हो गया, आपका कोटक एपीआई हो गया, तो ये सारे इंडिपेंडेंट पैकेजेस है, इसको मैं अपने Python प्रोजेक्ट पे कैसे इंपोर्ट करना, तो ये भी हम सीखेंगे, राइट। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है मतलब फाइल टाइप का, वो सीएसवी होता है। सीएसवी क्या होता है, कैसे हम इसको डिफाइन करते हैं, तो राइट, तो इसके बारे में भी आंसर करेंगे। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है रीड फाइल फ्रॉम पाथ। अगर हमारा एक फाइल पे एक पाथ लोकेटेड है और ये Python प्रोजेक्ट है तो हम इसको कैसे रीड करेंगे, रीड करना एंड राइट करना, तो ये सारा ऑपरेशंस के बारे में आज हम एनालिसिस करेंगे और स्टडी भी करेंगे, right. How to write data to CSV file, write कैसे करना है, तो ये भी समाज हम सीखेंगे। और जो मोर इंपॉर्टेंट है, लाइक इस वीडियो का काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक रियल, रियल डेटा लेंगे, राइट। रियल डेटा मतलब एनएसई भाव कॉपी का डेटा लेंगे, जिस एंड ऑफ the day हमारे पास ये आता है। इसमें क्या होता है, जितने भी एनएसई में सारे stocks है उसका open, high, low, close, volume, trade quantity, ये सारा मुझे कॉलम्स मिलते हैं। तो मैं क्या करूंगा, इस फाइल को रीड करूंगा, रीड करूंगा, कुछ स्ट्रैटेजीज बाय स्ट्रैटेजीज बिल्ड करूंगा, like it is a buy और सेल रहेगा, उसके हिसाब से पीएनएल कैलकुलेट करेंगे। एनालिसिस है हमारा, इसको हम टेक्स्ट फाइल पे राइट करवाएंगे, राइट। तो ये रीड राइट ऑपरेशंस हमारा रियल लाइफ एग्जांपल्स पे हो जाएगा। कुछ हम एनएसई 500 stocks को रीड करना, वो सारा भी हम रियल लाइफ एग्जांपल से सारा समझने की कोशिश करेंगे, राइट। और फिर कैलकुलेट पीएनएल, जो लास्ट वीडियो पे हम पीएनएल का फॉर्मूला हम डिजाइन किए थे, सेम चीज को हम आज इस एग्जाम्पल पे यूज करेंगे, राइट। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा राइट ऑल एनालिसिस, मतलब राइट कैसे जो हम राइट करेंगे तो ये सारा भी आज हम सीखेंगे। फिर लास्ट इंपॉर्टेंट क्या है, डॉट ऑपरेटर क्या होता है। Python पे डॉट ऑपरेटर का क्या काम है। तो ये जो इंपॉर्टेंट है, लाइक ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जब क्लास और मल्टीपल फंक्शंस एक, एक डिजाइनिंग पे जाओगे ना तो डॉट ऑपरेटर काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये जो हमारा आज का है, सबके बारे में हम वन बाय वन आंसर करने की कोशिश करेंगे। तो हम डायरेक्टली जंप कर लेते हैं PyCharm पे, राइट। तो ये टो-, तो टोटल अभी तक हमारा लेक्चर 8 तक कंप्लीट हो गया, राइट। वो 2 3 4 5 6 7 8, तो ये सारा फाइल हमारा शेयर्ड हो जाता है वन ड्राइव लोकेशंस पर। अगर आप लेना चाहोगे ना तो इस वीडियो के नीचे पिन कमेंट पे आपको ये लोकेशन मिल जाएगा वन ड्राइव का, तो आप इजिली इसको ले सकते हो। अब क्या कर रहे हैं, हमारा लेक्चर 9 है तो हम एक नया फाइल बनाते हैं। I think ये प्रोसेस आपको पता है, बस मैं रिपीट कर देता हूँ। अगर कभी भी आपको नया फाइल बनाना तो फाइल पे क्लिक करके आपके पास मल्टीपल फाइल ऑप्शन ये पूछेगा। तो लेट्स से Python file पे मैं क्लिक करके और एक फाइल का नाम देना, मतलब क्या फाइल का नाम होना चाहिए, तो मैं सिंपली डालता हूँ लेक्चर 9, राइट, 09 मेरा फाइल का नाम है और Python file पे क्लिक कर दूंगा। ऑलराइट, ये हमारा एक नया फाइल बन गया। ये इसका एक्सटेंशन देखो, एक्सटेंशन क्या है, डॉट पी वाई, मतलब जब भी फाइल का एक्सटेंशन होगा तो Python file का जो एक्सटेंशन होता है तो उसको हम इजीली कैसे ले, मतलब एक्सटेंशन क्या होता है, लास्ट जो डॉट के बाद क्या लिखा गया, डॉट के बाद क्या लिखा गया, उससे एक्सटेंशन आइडेंटिफाई करते हैं फाइल का, right. Lecture zero nine dot P Y है, जैसे lecture zero nine dot P Y है, इस फाइल का नाम है, पर डॉट के बाद क्या लिखा हुआ गया है, राइट, पी वाई है, मतलब Python file का जो एक्सटेंशन होता है डॉट पी वाई से होता है। ये चीज बेसिक है, मतलब मैं वैसे रिक्वायर्ड नहीं था, बस जस्ट फॉर्मेलिटी में बता दे रहा हूँ। अब क्या करते हैं, ये हमारा नया प्रोजेक्ट है तो हमें क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल जो है एग्जीक्यूशन है, हमें इस फाइल पे शिफ्ट करना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, लेक्चर 9 है, राइट। तो कुछ जब भी मैं बताया था कि जब भी आप नया फाइल बनाओ तो सिंपली आपको क्या करना है, प्रिंट हेलो वर्ल्ड, राइट। क्या करोगे आप, प्रिंट हेलो वर्ल्ड। तो मैं चेक कर लेता हूँ। अब देखो ये फॉन्ट I think visible है, राइट, ये विजिबल है, मैं इसको रन करता हूँ। तो ये हमारा एक हो गया कि Python हमारा जो फाइल है वो टोटली सेट हो गया। अब आप इस पे कोई भी कमांड आप इस पे रन कर सकते हो, राइट।
मेरे पास ना, मैं स्टार्ट करने से पहले मेरे पास कुछ क्वेरीज आ रहे हैं, राइट, कि आप बैक टेस्टिंग के बारे में स्टार्ट करो, बैक टेस्टिंग कैसे अप्रोच करते हैं Python पे, तो वो एक अलग ही series हो जाएगा, राइट, वो अलग ही series हो जाएगा। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं बैक टेस्टिंग के बारे में एक series स्टार्ट करूं, मतलब वीकली मैं इस पे एक वीडियो फोकस करूं या डालना स्टार्ट करूं, तो आप लोगों को क्या करना है ना, देखो आप लोग करना है क्या, इस वीडियो पे कमेंट करना है, मतलब कमेंट जितना ज़्यादा रहेगा तभी मुझे मोटिवेशन मिलेगा, तभी मैं एक नया series स्टार्ट कर सकता हूँ। कि ऑलरेडी हमारा ये series चल रहा है, इसको मैं ट्राई करूँगा कि जनवरी एंड तक ये सारा कंप्लीट हो जाए। ऑलमोस्ट 50 या 60% कंप्लीट हो गया, तो 6-7 वीडियो में मैं ट्राई करूंगा इसको कंप्लीट करने का। अगर आप लोग चाहते हो कि इन बिटवीन कि मैं वीक पे एक बैक टेस्टिंग को कैसे अप्रोच करते हैं, मतलब कुछ कुछ निफ्टी या बैंक निफ्टी पे एक इस बैक टेस्टिंग करके मुझे इंप्लीमेंटेशंस करके वो समझना है, सीखना है, तो उसके बारे में मैं कर सकता हूँ। पर आपको करना है क्या कि इस वीडियो के लास्ट में ना आपको कमेंट करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, राइट। जितना ज़्यादा ये रहेगा, मैं अगर सपोज करो लाइक अगर 100 से ऊपर चला जाता है तो मैं गारंटी बोलता हूँ कि आपको ये जो बैक टेस्टिंग का एक नया series मैं स्टार्ट कर दूंगा साथ में। ऑलराइट, बस आपको करना क्या है, कमेंट और लाइक करना। लाइक अगर 100 से ऊपर होता है, 100 से ऊपर होता है, मतलब मेरा कोई ज़्यादा हाइपोथेटिकल नंबर नहीं है, बस 100 से ऊपर लाइक होता है तो मैं बैक टेस्टिंग का भी एक series साथ में पैरेलल स्टार्ट कर दूंगा। ऑलराइट, तो ठीक है, अब हम डायरेक्टली अपना Python series स्टार्ट करते हैं। देखो फाइल के बारे में थोड़ा सा बेसिक डेफिनेशन देते हैं। फाइल होता है क्या, ये अभी तक हम जितने भी इनपुट कर रहे थे वो इनपुट क्या हो रहा था, कीबोर्ड और कंसोल से हो रहा था, कीबोर्ड और कंसोल से हो रहा था। कंसोल इन द सेंस कि टर्मिनल से, मतलब हम रन टाइम पर पे एक कुछ यूजर से इनपुट ले रहे थे, राइट। अब देखो इनपुट का ना, इनपुट अभी कैरेक्टर, ये कैरेक्टर ओरिएंटेड था। अब क्या है कि सपोज करो मेरा जो इनपुट है एक फाइल पे रिटर्न है, जैसे पासवर्ड है, लाइक यूजर आईडी, पासवर्ड, तो ये सारा चीज एक फाइल पे रिटर्न है। मतलब मेरा एप्लीकेशन रन करने से पहले ये फाइल को रीड करे, ये फाइल पर अगर मेरा यूजर और पासवर्ड मैच हो जाता है तब जाके आप एप्लीकेशन को रन करोगे, ठीक है। मतलब सिंपल सा जीयूआई जो हमारा डिजाइनिंग होता है किसी भी trading एप्लीकेशंस का, उसमें क्या होता है कि आप लॉगिन करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ आपका जो नाम है, right, user ID, user ID, then password आप प्रोवाइड करोगे। अगर ये जो ब्रोकर है मैच करता है तभी आप जाके trading एप्लीकेशंस पे एक्टिव हो जाते हो, राइट, मतलब आपको अलाउ कर दिया जाता है। तो ये प्रोसेस होता है। तो अब क्या है, कुछ इनपुट्स पैरामीटर है। अब इनपुट क्या होता है, कैरेक्टर से दो, तो अब हम क्या करें, इनपुट हम, हम फाइल से देंगे, राइट, एक फाइल से देंगे। फाइल क्या हो सकता है, किसी भी फॉर्मेट पे हो सकता है, मतलब टेक्स्ट फॉर्मेट भी हो सकता है, सीएसवी फॉर्मेट भी हो सकता है, एमडी फॉर्मेट भी हो सकता है, लाइक एक्सएलएस फॉर्मेट भी हो सकता है, लाइक डैट फाइल से भी हो सकता है, लेकिन मल्टीपल फाइल फॉर्मेट है। फाइल फॉर्मेट आप लोग जानते नहीं हो कि क्या ये मैं क्या लिखा हूं, मैं सिंपल बताता हूँ। जो आप नॉर्मल लैंग्वेजेस पे पीडीएफ बोलते हो ना, पीडीएफ, राइट, तो इसका जो फॉर्मेट है, एक्सटेंशन होता है, डॉट पीडीएफ होता है, डॉट पीडीएफ। लाइक कोई इमेज होता है जिससे हम सेव करते हैं तो उसका एक्सटेंशन बनता है, दो ही बनता है, एक पीएनजी बनता है और जेपीईजी बनता है, एंड लेट से एक और होता है, I think JPG होता है, राइट। तो ये कुछ फॉर्मेट्स है, लाइक ये जो फॉर्मेट है ना, ये फाइल का एक्सटेंशन है। फाइल का क्या है, एक्सटेंशन है। ऑलराइट, तो फाइल एक्सटेंशंस को ही ना फाइल का टाइप बोला जाता है, फाइल एक्सटेंशंस को ही फाइल का टाइप बोला जाता है। I think ये चीज आप लोग समझ रहे हो। अब क्या है ना, टेक्स्ट फाइल पे क्या होता है, सीएसवी फाइल पे क्या होता है, ये वन बाय वन हम सारा गो थ्रू करेंगे, राइट। अब हम डायरेक्टली एग्जांपल नंबर वन पे मूव करते हैं, राइट। एग्जांपल नंबर वन, देखो एग्जांपल नंबर वन पे हम क्या करेंगे, एक plain file, plain text file, plain text file को रीड करेंगे, रीड करेंगे और उसके बाद उसका जो भी डेटा उस पर प्रेजेंट है, राइट, जो भी आइटम डेटा जैसा भी लिखा हुआ है उसको हम प्रिंट करेंगे। ये हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है, राइट। तो हम क्या करेंगे ना, हमें एक टेक्स्ट फाइल को रीड करना है, तो उसके लिए हम, हम खुद से कोड ना करेंगे। हम क्या करेंगे कि मल्टीपल जो पैकेजेस है, जो बना बनाया पैकेजेस है, तो हम क्या करेंगे उसको यूज कर लेते हैं, राइट। पैकेजेस यूज करना इजी हो जाएगा कि हम स्क्रैच से बनाना स्टार्ट करें, वो टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। अब देखो जो पैकेजेस क्या होता है, अब सपोज करो मुझे एक प्रोग्राम लिखना है, प्रोग्राम है, एंड क्या करो आप स्टार्टिंग से हर कुछ लिखते जा रहे हो, हर कुछ आप सब कुछ लिख लिए, मतलब ये जो टाइम लगा ना, ये जो टाइम लगा, मतलब स्टार्टिंग से सारा कुछ आप करते जा रहे हो, तो ये जो प्रोसेस है लाइक स्क्रैच इसको बोलते हैं, राइट। मतलब स्टार्टिंग से आप सारा कुछ वो करते आ रहे हो। एंड एंड लाइक पैकेजेस से क्या होगा, इंस्टेड क्या होगा ना, कोई एक डेवलपर है, राइट, this ये डेवलपर है, ये जो आपका ये प्रोसेस है ना, ये कोड कर दिया, ये कोड कर दिया, मतलब ये जो पैकेजेस है ये सारा इसने कोड कर दिया। एंड लाइक आप क्या कर रहे हो, आप कोड नहीं कर रहे हो, सिंपली इसको यूज करो। इससे क्या हो गया कि आपका जो टाइम है ना, सिर्फ आप डेवलपमेंट में आप मतलब डेवलपमेंट में आपका वेस्ट नहीं गया, आप सिर्फ बिजनेस पे फोकस कर दिए, राइट। तो हमारा जो रिक्वायरमेंट है, लाइक हमारा जो रिक्वायरमेंट हम बिजनेस पे ज्यादा फोकस करें, तो उसके लिए क्या है कि हम स्क्रैच वाला जो काम है, जो हमें हमें लग रहा है कि हम वो चीज पे करना वो टाइम वेस्ट हो जाएगा, तो हम पैकेजेस इंपोर्ट कर लेते हैं, राइट। पैकेजेस हमें चाहिए, मतलब किसी ने बनाया हम बस उसको यूज कर रहे हैं, तो वो होता हमारा पैकेजेस। अब देखो पैकेजेस जो है दो टाइप से हम इसको इंस्टॉल करते हैं अपने सिस्टम पे, मल्टीपल वेज है, राइट, मल्टीपल वेज है, पर हमें जो फोकस करना है ना, बस दो तरीके से फोकस करना है। पहला है जीयूआई के बेस पे। जीयूआई क्या होता है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। देखो ये क्या होता है जीयूआई, ऑलराइट, कोई इशू नहीं। जीयूआई मतलब हम क्या करेंगे कि हमारे पास एक पैनल बन के आ जाएगा, यहां पर एक बटन रहेगा इंपोर्ट, बस वो क्लिक करोगे तो वो सारा इंपोर्ट प्रोसेस हो जाएगा, राइट। एंड सेकेंड है टर्मिनल के थ्रू, टर्मिनल के थ्रू मतलब इसमें आपको कोड करना पड़ेगा, मतलब कोड करके आप सारा इंपोर्ट कर सकते हो। अब मैं क्या करता हूँ, जीयूआई जो फर्स्ट मेथड है उसको हम जीयूआई के थ्रू पैकेजेस इंस्टॉल करना है। तो हमें क्या करना है, जो पैकेजेस जो मैं यूज करूंगा वो पांडास यूज करूंगा, राइट। क्या यूज करूंगा, पांडास। तो मैं क्या करता हूं, पहले कीवर्ड को इंपोर्ट करता हूं, इंपोर्ट pandas as PD, alright. ये ये जो लाइब्रेरी है मतलब मेरे सिस्टम पे है इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे ये पैकेजेस है इसको इंपोर्ट करना है। तो फर्स्ट ग्राफिकल मेथड से, तो ग्राफिकल का जो अप्रोच है, फाइल पे क्लिक करोगे, देन आप सेटिंग्स पे जाओगे, सेटिंग्स पे जाओगे तो एक नया फॉर्म खुलेगा। आपके बाद प्रोजेक्ट Python कोर्स पे क्लिक करके इंटरप्रेटर जो है इस पे आप क्लिक करोगे एंड लेट से जो भी पैकेजेस आप इंस्टॉल करना चाहते हो, राइट, तो आप यहाँ पे सर्च करोगे। लेट से मैं पांडाज इंस्टॉल करना चाहता हूं, ऑलराइट, इस पे आप क्लिक करो and then install bird packages. मतलब मुझे कोड नहीं करना पड़ा, एक, एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस था, उस पर मैं सारा सर्च किया, पैकेजेस को सर्च किया एंड जो भी पैकेज मुझे चाहिए था वो मुझे प्रेजेंट है तो मैं इंस्टॉल कर दिया। ये सिंपल से जीयूआई मेथड पे है, राइट। एंड जो सेकेंड मेथड है ये टर्मिनल के थ्रू, देखो ये जो है ना थोड़ा इसमें कोड करना पड़ता है। टर्मिनल पे आप क्या करोगे, जैसे जब भी आप पैकेजेस इंस्टॉल करोगे तो Pip करना, मतलब Pip ये कीवर्ड है, Pip क्या है, कीवर्ड है। Pip आप समझो रिजर्व कीवर्ड है, reserve keyword that means reserve का जब भी मैं बोलूं ना तो इसका मतलब होता है क्रिएट नहीं कर पाओगे आप, मतलब बना नहीं पाओगे, सिर्फ आपको यूज करना है, ये होता है रिजर्व, राइट। तो Pip install pandas, मतलब ये यहां पर मुझे लिखना ना, सॉरी, Pip, देखो ये कीवर्ड्स है, I think it is visible है कि नहीं, हाँ, Pip install pandas करोगे तो उसके बाद एंटर कर देना Pip install pandas, मतलब जो भी पैकेजेस आपको इंस्टॉल करना है आप इंस्टॉल के बाद दोगे। जो भी पैकेजेस आपको इंस्टॉल करना है, जैसे धन एपीआई का धन ब्रोकर है, उसका अगर एपीआई को आप अपने Python पे इंस्टॉल करना चाहते हो तो जो भी उसका स्टैंडर्ड नेम है ना तो आप दोगे। जैसे ज़ेरोधा का काइट है तो काइट का जो भी स्टैंडर्ड नेम होगा वो आप इंस्टॉल करोगे, राइट। Pip install pandas, अब देखो मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी मैं ये चीज रिपीट कर दे रहा हूँ, राइट। तो मेरे सिस्टम पे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो I guess कि ये मेरे सिस्टम पे आ गया है, ऑलराइट। अब जो इंपोर्ट प्रोसेस है ना, इंपोर्ट प्रोसेस कैसा हुआ, जैसे मैं Pip और जीयूआई मेथड, जो फर्स्ट मेथड और सेकंड मेथड में क्या हुआ, जब जहां पर भी मेरा Python का जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्ड है ना वहां पर जाकर ये लोकेट हो गया, Pip से ये इंस्टॉल्ड हो गया। लेकिन प्रोजेक्ट मेरा यहां पर है ना, तो मुझे क्या करना है, ये यहां पर लाइब्रेरी है तो इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा। इंपोर्ट करना है तो इंपोर्ट करने के लिए हमारे पास क्या कीवर्ड है, इंपोर्ट प्रोसेस, राइट। इंपोर्ट के थ्रू हम अचीव कर पाते हैं। I think ये बेसिक्स है, आप लोग समझ पा रहे हो ये चीज, राइट। तो import pandas as PD, alright. अब हम क्या करते हैं, एक टेक्स्ट फाइल बनाते हैं। लेट से मैं एक टेक्स्ट फाइल बनाता हूं, एक डेटा के अंदर, एंड लेट से मैं इसको जो पुराना वाला उसको डिलीट करके एक नया फाइल बनाता हूँ, text, text file like first file, मैं इसका नाम को कॉपी कर, दिस, ये नाम है, राइट, फर्स्ट फाइल ये नाम है, और इसके अंदर मैं कुछ टेक्स्ट राइट करता हूँ, राइट, कम टू अल्गो, ये कुछ कीवर्ड है, राइट, इस फाइल पे कुछ कीवर्ड है, मतलब कुछ कैरेक्टर रिटर्न है। अब मुझे क्या करना है, इस फाइल को रीड करना है। क्या करना है, रीड करना है। तो मुझे इसका लोकेशन चाहिए होगा, तो मैं लोकेशन कॉपी कर लेता हूं। मैं क्या करता हूं, लोकेशन कॉपी, फाइल लोकेशन। अब देखो, अब जो लोकेशन है मैं इसको एक वेरिएबल पे स्टोर करवाता हूं, लेकिन आप ये देखो डेटा प्रोजेक्ट ये डेटा फोल्डर तक आए, डेटा फोल्डर तक आया, पर डेटा फोल्डर के अंदर एक फाइल है ना, मुझे इस फाइल तक एग्जैक्ट लोकेशन चाहिए। मतलब क्या हो रहा है, मतलब आप समझ पा रहे हो ना, अगर नहीं समझ पा रहे हो कमेंट में करो, मैं इसको समझा दूंगा एक तरीके से, राइट। तो डेटा पे है, मुझे एक फर्स्ट फाइल को रीड करना है, तो फर्स्ट फाइल के लिए आपको एक्सटेंशन फर्स्ट फाइल, इसका एक्सटेंशन है डॉट टी एक्स टी, मतलब नाम जैसा नाम दे रहे हो ना सारा सेम होना चाहिए, कहीं पर भी प्रॉब्लम होगा तो ये करने नहीं देगा, right. First file dot T X T, I think ये चीज हो गया हमारा। अब देखो जो पांडास जो लाइब्रेरी है, पांडास के अंदर एक इनबिल्ट फंक्शन है, मतलब पहले से बना बना एक फंक्शन है जो रीड करता फाइल को। तो हम क्या करेंगे, read X dot C S V file है। अब ये फाइल को, मतलब ये जो लोकेशन पे जो भी फाइल है, आप इसको इनपुट पैरामीटर पास करोगे। मतलब पांडास के पास एक इनबिल्ट फंक्शन है read dot C S V, read underscore C S V. ये फंक्शन रिस्पॉन्सिबल है कि आपका जो भी टेक्स्ट, टेक्स्ट रिटर्न एक फाइल पे उसको रीड करेगा। ऑलराइट, अब ये रिटर्न भी करेगा एक डेटा फ्रेम पे, राइट, डेटा फ्रेम, ये मेरे पास जो भी ये रीड करके आएगा ना, ये इसे प्रोवाइड कर देगा डेटा फ्रेम को, राइट। एंड लेट्स से मैं प्रिंट करवाता हूं डेटा फ्रेम। अभी बस समझो बेसिक बेसिक क्या है, मैं समझाता हूं डेटा फ्रेम क्या होता है, मैं क्यों एक नया वेरिएबल बना रहा हूं। अब देखो, अब इसको रन करो आप, तो देखो अभी जो एक्सप्लेनेशन है कोड को मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, पर जहां पर आप फाइल लोकेटेड है वो एग्जैक्ट पाथ दोगे एक्सटेंशंस के साथ, एक्सटेंशन के साथ। अब एक्सटेंशन हम कैसे पता करेंगे, जो भी फाइल है ना, देखो जैसे ये फाइल है फर्स्ट फाइल, इस फाइल पे आप राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे जाओगे, राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे जाओगे, आपको ये एक छोटा सा देखोगे टेक्स्ट फाइल दिखेगा, डॉट मतलब स्मॉल ब्रैकेट के अंदर डॉट टी एक्स टी, मतलब ये फाइल के एक्सटेंशन है। टाइप ऑफ फाइल क्या है, टेक्स्ट फॉर्मेट पे है, राइट। अगर ये सी एस वी फाइल होता तो डॉट सी एस वी फॉर्मेट पे ये रिटर्न होता। तो हमें क्या करना, एग्जैक्ट पाथ चाहिए, मतलब एग्जैक्ट पाथ चाहिए, रिलेटिव ही नहीं, एब्सोल्यूट पाथ चाहिए हमें जहां पर ये फाइल लोकेटेड है। फर्स्ट फाइल डॉट टी एक्स टी और एक पांडास जो इंपोर्ट कर रहे हैं पैकेजेस, उससे आप एक उसका अंदर जो फंक्शन बना है रीड अंडरस्कोर सी एस वी वो यूज करोगे, उसके अंदर आर्गुमेंट, मल्टीपल आर्गुमेंट पास करना है। पर हमारा जो बेसिक से जो काम है ना, आप सिर्फ एड्रेस पास कर दो फाइल जहां पर लोकेटेड है, और वो क्या करेगा, एक डेटा फ्रेम देगा, एक डेटा फ्रेम देगा और उस डेटा फ्रेम को आप प्रिंट करो, राइट। मैं इसको रन करता हूं, ऑलराइट। देखो मैं इसको जूम भी कर देता हूं ताकि विजिबल रहे। देखो हमारा फाइल के अंदर क्या था, algo, welcome to algorithmic trading lecture 9 build strategy and, ये मल्टीपल स्टेटमेंट टेक्स्ट रिटर्न था, राइट। मैं अगर इस पर सपोज करो कोई चेंज करता हूं, लाइक यहां पर मैं अपडेटिंग न्यू फाइल सेव करके क्लोज कर दे रहा हूं, राइट, सेव करके क्लोज, एंड इसको मैं रन कर रहा हूं। अब देखो अपडेटिंग न्यू फाइल, मतलब अब इस फाइल से हमारा सारा जो रीड ऑपरेशन है वो इजिली अचीव हो गया। I think example number 1 आप लोग समझ रहे हो, राइट। अब देखो अब क्या है ना, हम जो लास्ट एग्जाम्पल में फंक्शंस के थ्रू पढ़े थे, राइट, एग्जाम्पल नंबर 1 को ना हम क्या करें, एक फंक्शंस में इनकैप्सुलेट करते हैं, मतलब एक फंक्शन के अंदर सारा राइट करेंगे। तो एक फंक्शन बनाते हैं, फंक्शन बनता है किसी डेफ कीवर्ड से, और ये जो फाइल का प्रोसेस है ना, लाइक फंक्शन का नाम जो दे रहा हूं माय फर्स्ट फाइल, ऑलराइट। अब सारा चीज कॉपी कर दो आप। अब ये जो टाइप है, जो स्टेटमेंट है, अब कॉपी कर दो। अगर मैं इसको रन करूंगा तो क्या ये रन होगा? आप लोग बस पॉज करके आंसर करो। मैं अगर इसको रन करता हूं या ग्रीन बटन प्ले बटन को क्लिक करूंगा तो क्या ये रन होगा? नहीं होगा, क्योंकि अभी तो ये बना है ना, ये तो सिर्फ बना है। अब यूज करने के लिए आपको क्या होता है, जो भी फंक्शन है ना, तो लेट से मैं यहां पर कॉलिंग दे देता हूं, कॉलिंग ये फंक्शन है, और फंक्शन को कॉल करोगे तो ये आपका ये रन हो जाएगा।
देखो ये आपका रन हो गया। I think ये चीज आप लोग समझ रहे हो, तो मतलब हमारा एग्जाम्पल नंबर वन कंप्लीट हो गया। अब देखो थोड़ा सा मैं इसको और एक्सप्लेनेशन करता हूं, डेटा फ्रेम क्या होता है, डेटा फ्रेम क्या होता है। देखो जो लिस्ट है ना हमारा, लिस्ट पे क्या कर रहे थे, आइटम आप ऐड करते जा रहे थे, राइट। आइटम को ऐड कर रहे थे, कॉमा सेपरेटेड होना चाहिए था, राइट। कॉमा सेपरेटेड के थ्रू आप आइटम को ऐड कर रहे थे। तो ये जो लिस्ट है ना, ये वन डायमेंशनल है, मतलब कि सिर्फ एक ही डायरेक्शन पे है। जैसे हम बेसिक्स मैथ्स में क्या होता है, वन डायमेंशन मतलब सिर्फ एक्स एक्सिस पे, राइट, एक्स एक्सिस पे। अगर टू डी बोलते हैं तो एक्स और वाई एक्सिस, दो एक्सिस इंक्लूडेड होता है, टू एक्सिस पे। डेटा फ्रेम भी क्या है ना, ये टू एक्सिस पे, मतलब दो कोऑर्डिनेट्स पे होना चाहिए। अब देखो डेटा फ्रेम क्या है ना कि अब लिस्ट है, अब सपोज करो एक और लिस्ट है मेरे पास, लिस्ट है, जैसे वेक्टर मेथड क्या होता है ना, मैं सिंपल बताता हूं, ज्यादा इस पे मिक्सिंग करना ठीक नहीं है। डेटा फ्रेम क्या होता है ना, ये टेबुलर फॉर्म पे होता है, टेबुलर फॉर्म पे डेटा स्टोर्ड होता है, मतलब रोज और कॉलम के हिसाब से सारा स्टोर्ड होगा। लिस्ट में क्या था, सिर्फ ये वन डायमेंशन था, मतलब एक फॉर्मेट पे, इस फॉर्मेट हमारा स्टोर्ड था, राइट, इस फॉर्मेट पे, लिस्ट के फॉर्मेट पे स्टोर्ड था। टेबुलर फॉर्मेट पे क्या होता है, मल्टीपल लिस्ट है जहां पर रोज और कॉलम का कॉन्सेप्ट आता है, रोज और कॉलम का कॉन्सेप्ट होता है। तो ये डेटा, ये से बोलते हैं टू डी, राइट। तो डेटा फ्रेम भी हमारा एक टू डी डेटा स्ट्रक्चर है, राइट। क्या है, एक डेटा स्ट्रक्चर है जहां पर हम जो हमारा टेबुलर फॉर्म का जो भी डेटा रहेगा ना, हम उसको स्टोर कर पाएंगे एक डेटा फ्रेम पे। डेटा फ्रेम क्या है, एक डेटा स्ट्रक्चर है। मैं लिख देता हूं, डेटा फ्रेम क्या है, एक डेटा स्ट्रक्चर है, मतलब टू डी डेटा है, मतलब इसमें क्या हो सकता है, कॉलम और रोज का कॉन्सेप्ट आ जाता है, कॉलम और रोज का कॉन्सेप्ट हो जाता है। Column one, column two, column three, right, तीन कॉलम है और एक रो है, राइट, तो रो वन। तो इस फॉर्मेट पे हमारा डेटा स्टोर्ड होगा। अगर सपोज करो एक और रो आ जाता है, रो टू, तो कॉलम हमारा सेम होगा, नंबर ऑफ कॉलम सेम होता है, रोज बढ़ जाते हैं, राइट। तो ये टेबुलर फॉर्मेट पे होता है हमारा डेटा स्ट्रक्चर, राइट। तो डेटा फ्रेम क्या होता है ना, हमारा एक टू डायमेंशनल डेटा स्ट्रक्चर है, टू डायमेंशनल डेटा स्ट्रक्चर है जहां पर रोज और कॉलम का कॉन्सेप्ट आता है। ये चीज आप लोग समझ रहे हो, राइट। अब देखो डेटा फ्रेम क्या होता है बता दिया। अब इसको थोड़ा सा ना कहां पर रिक्वायरमेंट है वो एक बार समझते हैं, राइट। अब हम क्या करते हैं, एग्जाम्पल नंबर टू पे जाते हैं डायरेक्टली। एग्जाम्पल नंबर टू पे मैं इसको कमेंट कर दे रहा हूं। एंड let's say ये हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल था, तो प्रिंट मैं इस पे ऐड कर देता हूं एग्जाम्पल नंबर वन, राइट। एक फंक्शन बनाता हूं। अब सारा काम हमारा फंक्शंस पे ही होगा, सारा काम क्या होगा, फंक्शंस पे होगा। एक फाइल बनाता हूं जहां पर मैं एनएससी भाव कॉपी है ना उसको रीड करता हूं। एनएससी रीड, फंक्शन का नाम है एनएससी इक्विटी का भाव कॉपी, मैं रीड करना चाहता हूँ, राइट। तो मुझे क्या चाहिए, एक फाइल चाहिए। मुझे क्या चाहिए, फाइल चाहिए, राइट। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे एनएससी का भाव कॉपी है ना, वो एक बार डाउनलोड कर लेता हूँ साइट से। सर्च करता हूँ एनएससी भाव कॉपी। देखो मुझे इक्विटी का भाव कॉपी चाहिए, मतलब फ्यूचर ऑप्शंस का नहीं चाहिए। तो सीएम नाम से एक फाइल आता है इसके पास, मतलब डेली जब भी मार्केट एंड हो जाएगा ना, तो हार्डली फाइव या फाइव थर्टी के आसपास एक भाव कॉपी अपडेट करता है। आज डेट है ट्वेंटी नाइन दिसंबर, तो ट्वेंटी नाइन दिसंबर पे एक भाव कॉपी फाइल मेरे पास इसमें आ जाना चाहिए, ये वाला, राइट। सीएम कॉमन भाव कॉपी, राइट। ये एक फोल्डर है, इस फोल्डर पे एक टेक्स्ट फाइल होगा, एक टेक्स्ट फाइल होगा। मैं इसको एक्सट्रैक्ट ऑल पे एक्सट्रैक्ट कर लेता हूं। इसका जो डेटा है ना, मैं अपने जो फोल-, फोल्डर का लोकेशन है ये वाला डेटा पे, इस पे मैं प्लेस कर देता हूं। एंड लेट से इसका जो नाम है ना, मैं वो कॉपी कर लेता हूं। अब देखो ये फंक्शन है रीड एनएससी इक्विटी भाव कॉपी, ये सिंपल से एग्जांपल नंबर टू है। तो मैं print example to read NSE भाव कॉपी, ऑलराइट। अब देखो मुझे फाइल का नाम चाहिए, file path, right, file path चाहिए और फाइल का नेम, फाइल का नेम चाहिए मुझे, ये दो चीज रिक्वायरमेंट है। अब देखो फाइल का नेम तो ये है, अब मुझे बता सकते हो एक्सटेंशन क्या है, इसका टाइप क्या है। ये देखो हम ऐसे मतलब रैंडम नहीं बोलेंगे, हम प्रॉपर्टीज पे जा करके इसका फाइल है dot C S V, dot C S V file है ये। तब हम क्या करेंगे, फाइल नेम और जो पाथ हम प्रोवाइड करेंगे ना, देखो पाथ हम सिंपल से कॉपी कर लेते हैं जस्ट टू सेव टाइम, और एक फाइल पाथ पे मैं प्लेस कर देता हूं डॉट सी एस बी। ऑलराइट, ये हमारा फाइल का एग्जैक्ट है, मतलब एग्जैक्ट फाइल का पाथ आ गया, ये फाइल नेम है। अब हमें इंपोर्ट रीड करना है, तो एक डेटा फ्रेम बनाते हैं। डेटा फ्रेम मतलब एक डेटा स्ट्रक्चर, एनएससी भाव कॉपी, इसका नाम दे देता हूं एनएससी भाव कॉपी। अब देखो पीडी डॉट रीड, देखो पांडास है ना, तो पी पांडास डॉट रीड जो फंक्शन है, रीड सीएसवी और इसका जो फाइल है, राइट, फाइल नेम जो आप वो प्रोवाइड करोगे, सॉरी फाइल का जो एग्जैक्ट एड्रेस है, फाइल पाथ मैं ये प्रोवाइड कर देता हूं, ये आ गया। एंड लेट से मैं प्रिंट कर रहा हूं इसको, प्रिंट बीएफ एनएससी भाव कॉपी, ये फंक्शन बन गया। मतलब एक फंक्शन बना है जहां पर ये जो प्रोसेस है लाइक सीएसवी फाइल को रीड करना, स्टोर करना, देन प्रिंट करना, ये तीन प्रोसेस पे जा रहा है। रीड करना, स्टोर करना एंड देन प्रिंट करना, ये तीन प्रोसेस पे एक फंक्शन बन गया, राइट। अब मैं इस फंक्शन को ना कॉल करता हूं, कॉलिंग, ठीक है। अब देखो ये जो प्रोसेस है, अगर मैं इसको रन करता हूं, अब ये क्या बोल रहा है, एरर बता दिया। अब बताओ ये एरर क्या है, ये आप लोग को बताना है। पॉज करो, आई थिंक ये एरर आप लोग जितना जल्दी आप एरर से भी फैमिलियर हो जाओगे ना तो आई थिंक बाद में प्रॉब्लम नहीं आएगा। देखो अगर मैं इसको रन करता हूं ना तो कुछ एरर बता रहा है। एरर क्या हो गया कि ये जो कीवर्ड दिख रहा है आपको अंडरस्कोर, ये इसको यूनिकोड मतलब स्पेशल कैरेक्टर मान रहा है। आप स्पेशल कैरेक्टर आप फाइल का नाम नहीं दे सकते हो, राइट। ये ऐसा इसका एरर का स्टोरी है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसको मतलब फाइल का नाम तो चेंज नहीं कर सकता ना, फाइल का नाम तो एनएससी प्रोवाइड करता है, चेंज करना यहाँ पर ठीक नहीं है। हम क्या करते हैं, अपने कोड में थोड़ा सा लॉजिक चेंज करते हैं, राइट। ये प्रॉब्लम आ रहा है। अब हम क्या करते हैं कि हमारा जो फाइल का नेम बनाया था एक वेरिएबल, अब इंस्टेड कि हम इसके जगह ये प्रोवाइड करें, हम file name as a variable pass कर देंगे, राइट। मतलब दो स्ट्रिंग को ज्वाइन करेंगे। पहला स्ट्रिंग में क्या होगा, यहां तक टिल डेटा फाइल तक का एड्रेस रहेगा। सेकेंड जो स्ट्रिंग रहेगा उसमें क्या डेटा फाइल टेक्स्ट फाइल का जो भी नेम है, देन एक्सटेंशन, ये सिंपल सा रहेगा, राइट। तो देखो मैं इसको कमेंट कर देता हूं, फाइल नेम एंड ये रहता है, right, data plus file name dot C S V, ये फाइल है, मतलब इस फॉर्मेट पे हम कर सकते हैं, ठीक है। मतलब हम क्या किए, हम अब जो प्रॉब्लम आ रहा था यूनिकोड का, यूनिकोड का प्रॉब्लम क्यों नहीं आया, क्योंकि जो भी यूनिकोड था हम उसको एक नया वेरिएबल पे स्टोर किए, नया वेरिएबल पे हम इस पे पास कर दिए, ठीक है। मतलब प्रॉब्लम क्या है यूनिकोड का मैं बताऊं, इस पे बैठूंगा ना तो बहुत सारे इसमें एस्केप कैरेक्टर सारा वो चीज बताना पड़ेगा, वो फालतू का, मतलब आप ठीक है कट कॉपी पेस्ट कर लोगे, इजी है आई थिंक। तो देखो ये फाइल पाथ पे अब मैं इसको रीड कर रहा हूं, राइट। तो रीड करने के लिए फंक्शन कॉल किया, ये हमारे पास सारा ये प्रिंट करके आ रहा है, राइट। ये हमारा मतलब कुछ प्रिंट करके आया, रीड एनएससी भाव कॉपी, एग्जाम्पल टू नंबर, रीड एनएससी भाव कॉपी, और जो भी इसके अंदर आइटम है डेटा वो सारा प्रिंट कर रहा है। ये डॉट डॉट क्या है, एन एन क्या है, वो चीज पर भी फोकस मत करो। अब देखो अब मैं फाइल का डेटा आइटम दिखाता हूं आपको क्या है।
डेटा आइटम है फाइल के अंदर देखो इस फॉर्मेट पे सारा है, मतलब मल्टीपल्स कॉलम है, कहीं कहीं वैल्यू प्रेजेंट है, कहीं पर नहीं है। जो वैल्यू प्रेजेंट नहीं है ना वहां पर एन एन प्रिंट हुआ। सिंपल सा अभी का ये स्टोरी आपको याद करना है, जहां पर वैल्यूज नहीं है तो वो क्या किया, सिर्फ एन एन वैल्यू प्रिंट कर दिया, जहां जहां वैल्यू मिला वो एक्चुअल पे वैल्यू प्रिंट किया, राइट। अभी सोचोगे तीन बार जो डॉट दे रहा है, यहां पर जो तीन बार डॉट किया है, देखो ये क्या है ना, एक्चुअल पे ये, ये जो आप मल्टीपल कॉलम है, ये टर्मिनल इसको एक साथ प्रिंट नहीं कर सकता था, तो स्टार्टिंग का कुछ कॉलम और लास्ट का कुछ कॉलम प्रिंट कर दिया, और जो बीच का जो कॉलम है उसको डॉट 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 से रिप्रेजेंट कर दिया, मतलब थ्री डॉट से वो रिप्रेजेंट कर दिया। तो ये एक सिंपल सा है। अब देखो एनएसई इक्विटी भाव कॉपी, इसमें क्या है कि मल्टीपल सेक्टर वाइज देखोगे तो फिल्टर्ड हो जाता है। ये देखो आप ये टिकर सिंबल पे, ये सिंबल है पर इसमें तो हमारा कोई नाम का है ही नहीं ना, जैसे थ्री एम इंडिया है, थ्री प्लान है, मतलब आप समझो कि स्टॉक नेम से भी बढ़ के भी ये कुछ ये सिंबल्स प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। तो मतलब एग्जांपल नंबर टू हमारा क्लियर हो चुका। अब हम सेम एक और एग्जांपल लेते हैं। देखो इस वाले में प्रॉब्लम क्या होगा, इस फाइल पे ना मैं मतलब अननेसेसरी मुझे भाव कॉपी पे क्या होता है ना, भाव कॉपी पे सिंपल सा सिंबल नेम होगा, series होगा, सिंबल नेम, series, फिर open, high, low, close, volume, trade quantity, बस लिमिटेड कॉलम होते हैं। इसमें क्या था, नंबर ऑफ कॉलम काफी ज्यादा है, मतलब कि इसमें बढ़ चढ़ के एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो सिंबल्स है, trading सिंबल है, जो टिकर है, वो एक्स्ट्रा आ जा रहा था। तो हमें एक लिमिट भाव कॉपी चाहिए फाइल, तो उसके लिए भी हम सेम फंक्शंस को कॉल करते हैं। तो पहले हमें फाइल डाउनलोड करना पड़ेगा, राइट। एग्जाम्पल नंबर थ्री पे हम एक फाइल को डाउनलोड करेंगे। पहले यहां पर सर्च करेंगे एनएसई इक्विटी भाव कॉपी, एनएसई इक्विटी भाव कॉपी, ऑलराइट। तो इसी जो, जो भी फाइल ये देगा उस पर ही हम कुछ स्ट्रैटेजीज बिल्डअप करेंगे। अभी जो एग्जांपल नंबर थ्री है उस पर हम सिंपल सा काम क्या कर रहे हैं, हम सिर्फ रीड करेंगे। अभी हम प्रोग्राम को काफी सिंपल रखना है। सीएम भाव कॉपी है I think, CM से देखो जो पहला एग्जांपल, जो सेकंड एग्जांपल थी एनएसई से स्टार्ट था। अभी जो हमें लिमिटेड कॉलम चाहिए ना तो सीएम से स्टार्ट होता है, राइट। 29 दिसंबर का है, लेट्स इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, तो मैं एक्सट्रैक्ट भी कर देता हूँ। ये फाइल है, कॉपी करके मैं आप इसको डेटा फाइल पे प्लेस कर देता हूँ। डेटा फाइल पे एग्जाम्पल नंबर इसको कॉपी कर लिया एंड लेट्स इसको क्लोज भी कर दिया। राइट, एक फंक्शन बनाता हूँ, def read NSE equity file to, right. ये एक फंक्शन का नाम है, इसको फंक्शन डिफाइन करोगे। पहला पाथ चाहिए, फाइल का पाथ मुझे प्रोवाइड करो, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से डेटा, then ये एग्जैक्ट पाथ आ गया मेरे पास, एब्सोल्यूट पाथ है, रिलेटिव पाथ नहीं है, राइट। ये फाइल पाथ आ गया। अब मुझे पांडास का जो लाइब्रेरी है, pandas dot read, I think capital से स्टार्ट कर दिया ना, रीड सीएसवी, फाइल का नाम आप प्रोवाइड करोगे, फाइल का नाम, एंड लेट से एक डेटा फ्रेम पे मैं स्टोर कर दूं डीएफ डॉट, राइट। ये मेरा एक डेटा फ्रेम पे वैल्यू स्टोर हो जा रहा है, एंड then उसको ला, लास्ट जो स्टेप बनता है हमारा वो प्रिंट करवा दे रहा हूं। ये प्रॉपर जो फॉर्मेट होता है एक सीएसवी फाइल को किस तरह रीड किया जाता है, तो तीन प्रोसेस पे हम अचीव कर रहे हैं। एक फाइल का नाम दोगे, रीड करोगे, मतलब जो बेसिक से जो प्रोसेस है, सपोज करो फाइल हमारा इस फोल्डर पे लोकेटेड है, प्रोग्राम हमारा यहां पर रन हो रहा है, तो फर्स्ट जो स्टेप है हमें क्या करना, इस यहां तक पहुंचना है, रीड करना, मतलब एग्जैक्ट पाथ चाहिए। स्टेप टू पे क्या करोगे, ओपन करोगे, ऑलराइट। स्टेप थ्री पे एनालाइज करोगे, मतलब पार्सर, पार, मतलब एनालाइज करोगे, मैं फालतू का टेक्निकल बोल रहा हूं। एस स्टेप फोर पे रीड करोगे, मतलब ये चार प्रोसेस होते हैं कभी भी रीड ऑपरेशन अचीव करने के लिए। मतलब फाइल का पाथ तक पहुंचोगे, ओपन करोगे, एनालाइज करोगे टे, टेक्स्ट बाय टेक्स्ट या character by character, then read करोगे, ऑलराइट। ये चार स्टेप पे होता है। अब देखो ये मतलब रीड का बेसिकली ये चार ऑपरेशंस है। अब जो सीएसवी फाइल है, सीएसवी फाइल है, हम उसको क्या कर रहे थे, रीड कर रहे हैं, राइट। ये फंक्शन है dot read dot underscore CSV file से ये सारा रीड प्रोसेस हो रहा है। ये स्टोर करते हैं इस वेरिएबल पे, तो स्टोर हमारा टू डायमेंशनल है, मतलब ये जो read under read underscore CSV है ये टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर है, तो ये हमें एक नया वेरिएबल पे स्टोर करना पड़ेगा, then उसके बाद प्रिंट करवाते हैं, राइट। एक बार ना डेटा को हम देख लेते हैं, डेटा जो मैं बोल रहा हूँ लिमिटेड डेटा है, तो वो देख लो आप। देखो लिमिटेड मैं क्यों बोल रहा हूँ, सबसे प्योरेस्ट फॉर्म पे जो स्टॉक्स का डेटा आता है ना, तो ये एनएसई भाव कॉपी प्रोवाइड करता है, मतलब सेम चीज बीएसई भी करता है, पर जो भाव कॉपी का जो डेटा है ना काफी ओरिजिनल है। इवन कि जितने भी ब्रोकर है ना वो रात को, मतलब एंड ऑफ द डे रात को नौ बजे के बाद ना वो सारा प्रोसेसिंग करके तो हमारा वो एमटीएम पीएनएल सारा वो कैलकुलेट करते हैं, जो हमारा पीएनएल बनता है, राइट, एक ट्रेड का, वो सारा रात में करते हैं कि भाव कॉपी से सारा होता है, राइट। वो टिक प्राइस पे नहीं कैलकुलेट करते हैं। तो open high low close last, ये सिंपल सा लिमिटेड कॉलम आया। अब हम इसको प्रिंट करवा रहे हैं, अब मुझे प्रिंट करना है तो मैं एक फंक्शन बन गया है एंड let's इसको कॉलिंग करता हूँ, एग्जाम्पल नंबर टू, एंड देखो ये सारा प्रिंट हो गया, सिंबल आ गया, सीरीज आ गया, open, total trades, I S N, और जो लास्ट का जहां पर एम्प्टी कॉलम है वहां पर एन एन वैल्यू प्रिंट कर रहा है। ये चीज आप लोग समझ रहे हो, राइट। मैं डेटा एनालिसिस पे नहीं हूं, नहीं तो एन एन वैल्यू को भी फिल्टर कर सकते थे, जो चीज इंपॉर्टेंट है बस वो मुझे देगा, ये कर सकते हैं। पर एक्चुअल जो रॉ डेटा होता है ना इस फॉर्मेट पे हमारे पास आ रहा है। I think example number three हमारा क्लियर हो गया, राइट। अब हम एग्जाम्पल नंबर फोर पे मूव करते हैं। देखो ये हमारे पास टेबुलर फॉर्म पे डेटा है, मैं इसको जूम कर दे रहा हूँ, I think ये चीज विजिबल है थोड़ा सा, या that's it. मुझे ना ये बस स्टॉक्स का नेम, सिंबल इस कॉलम पे, open high low close, open high low close इस, इस वॉल्यूम पे, एंड let's say volume को भी मैं कंसिडर कर रहा हूं तो वो आ जाएगा ट्रेड कॉस्ट से, राइट? नहीं, ट्रेड टोटल ट्रेड क्वांटिटी, ये मुझे वॉल्यूम दे देगा, राइट। और ये प्रीवियस क्लोज है, मतलब कल का क्या प्रीवियस डे का क्लोजिंग है वो सारा ये मुझे दे दिया, इंपॉर्टेंट है। बाकी ये कॉलम इंपॉर्ट, बाकी जो रेस्ट ऑफ कॉलम है वो हमारे लॉजिक पे नहीं बैठ रहा है, तो मैं उसको अभी हटा रहा हूँ। अब देखो सीरीज क्या होता है ना, सीरीज क्या होता है, एनएससी क्या करता है, हर एक एक जो स्टॉक है ना उसको एक सीरीज पर डालता है, मतलब standard one, standard two, standard three, standard four, तो वो उनका सीरीज है, मुझे भी नहीं पता, पर मुझे जो काम का पता ना है ई क्यू और बी, मतलब ये जो सिंबल है ना ई क्यू और बी, मैं क्या कर रहा हूँ इसको फिल्टर कर देता हूँ। मैं इसको एक्सेल पे जाके ऑटो फिल्टर पर यहाँ पे ई क्यू एंड बी को सिर्फ सेलेक्ट करता हूँ, ई क्यू को करता हूँ, राइट, सिर्फ ई क्यू को। अब देखो टोटल जो आइटम थे 2647 रिकॉर्ड है मेरे पास, पर जो एक्चुअल जो अब दिख रहा है मेरे पास 1799 है, और सारा EQ segment को, इसमें जो आप स्टॉक्स नॉर्मली जो ट्रेड करते हो ना सारा available, ACC, ACL, ACL Gati, right, Ather, AGI, Agritech, मतलब सारे स्टॉक्स इस पर है। अब हमारा जो एग्जांपल नंबर फोर है उस पर हम क्या करेंगे, स्टॉक्स का नेम रीड करेंगे, equity, open, high, low, close, volume और प्रीवियस क्लोज, एक, एक प्रॉपर सिनारियो पे हम प्रिंट करवाएंगे। मतलब रीड तो करेंगे, एनालाइज भी करेंगे हर रो बाय रो को, एंड then print करवाएंगे अपने हिसाब से। अभी क्या हो रहा है कि डेटा फ्रेम को जब हम प्रिंट कर रहे हैं तो डेटा फ्रेम पे जैसा भी फॉर्मेट पे डेटा अवेलेबल है तो वो उस फॉर्मेट पे प्रिंट कर दे रहा है। अब हमारा काम का प्रिंट होना चाहिए, मतलब इंस्टेड की टीबी फॉर्मेट पे काम नहीं करे, सिर्फ इक्विटी, मतलब मैं सिंपल रो बाय रो और अपना ना जो इंपॉर्टेंट कॉलम है सिर्फ उसको प्रिंट करवा रहे हैं, राइट। तो एग्जाम्पल नंबर फोर हमारा इस पे बेसिस रहेगा। तो उसके लिए हमें क्या पहला रिक्वायरमेंट है, जो कॉलम है मैंने उसको मैं कॉपी करके कॉपी कर लेता हूँ, don't save D F ये सारे कॉलम है, right, symbol, series, open, high, low, close, एक कॉलम है। बस मैं इसको कमेंट कर दे रहा हूँ, मुझे रिक्वायरमेंट है नहीं, बस कि मैं जब रीड करने जाऊँ ना तो वो रीडिंग का प्रोसेस कैसे होता है। अभी हम क्या करें, एक बार में सारा एक प्रोसेस पे ही सारा रीड कर दे रहे हैं, राइट। अब वन बाय वन आइटम को रीड करना चाहते हैं, जैसे लिस्ट में आइटम होता है, मैं ये चीज बताया नहीं, मैं बता देता हूँ। जैसे देखो कैरेक्टर पे क्या होता है, देखो जो हमारा स्ट्रिंग होता है ना, स्ट्रिंग होता है वो कैरेक्टर ओरिएंटेड होता है, मतलब वन बाय वन कैरेक्टर के फॉर्म पे वो स्ट्रिंग बनता है, C one, C two, C three, like that's, ये स्ट्रिंग हो गया। लिस्ट क्या होता है, आइटम के फॉर्म पे होता है, मतलब हम अगर रीड करना, रीड करना होता है तो ये लिस्ट है, अगर आइटम नंबर वन ये हो गया, item two, item three, item four, अगर रीड करना है तो वन बाय वन, मतलब पहले आप इसको रीड करोगे, आप then इसके बाद ये रीड करोगे, then एक मूव करके फिर ये रीड करोगे, तो इस प्रोसेस पे रीड, रीडिंग होता है। और जो टू डायमेंशनल है एरे है, राइट, टू डायमेंशनल जो हमारा डेटा स्ट्रक्चर है जिसमें हम डेटा फ्रेम भी हमारा है, तो उसमें रीडिंग क्या होता है ना, मतलब कॉलम वाइज रो वाइज आप जैसे रीड करना चाहते हो करो, मैं बाय डिफॉल्ट जो होता है वो उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। कॉलम फिक्स कर दो, कॉलम फिक्स रहेगा हमारा, सपोज करो कॉलम फिक्स है, ये मेरा टू डी है, राइट, इसमें मल्टीपल कॉलम्स है, लाइक फोर कॉलम है, मल्टीपल रोज है। जिसका रीडिंग का प्रोसेस होगा ना, सपोज करो ये रीड करने वाला मशीन है, ये रीड करने वाला मशीन है, पहला ये रो नंबर वन पे, मतलब रो नंबर जीरो पे जो भी आइटम रहेगा उसको प्रिंट करेगा। जब ये रीड कर लेगा then ये जो आर्म है ना अब इस लाइन पे मूव कर जाएगा। अगर ये ये रो रीड हो जाता है then next row पे शिफ्ट हो जाएगा, राइट। अगर ये भी रीड हो जाता है तो फिर उसके बाद क्या होता है, नेक्स्ट रो बाय, मतलब रो बाय रो रीड करता है, रो बाय रो पे रीड करता है, ऑलराइट। तो ये प्रोसेस होता है टू डायमेंशनल एरे को रीड करने पे, मतलब आइटरेट जिसको कहते हैं, तो ये इस प्रोसेस पे होता है। I think ये चीज समझोगे। अगर यहाँ पे प्रॉब्लम होगा ना, जब हम फॉर लूप करेंगे टू डायमेंशनल एरे पे, तो वहां पर थोड़ा इजी हो जाएगा, राइट। देखो अब हमारा एक फंक्शन है रीड स्टॉक OHLC NSE भाव कॉपी, मतलब ओ, जो एनएसई भाव कॉपी पे स्टॉक्स का नाम और OHLC data read करना है, तो हमारा सेम फाइल है, लाइक ये फाइल है, मैं पाथ प्रोवाइड कर दे रहा हूं, फाइल पाथ, और यहां पर मैं रीड कर लिया, राइट। ये, ये सेम प्रोसेस है, मतलब ऊपर वाला फंक्शन और एग्जाम्पल नंबर थ्री और एग्जाम्पल नंबर फोर दोनों सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। बस डिफरेंस आएगा जहां पर हम प्रिंट करवाना चाहते हैं। यहाँ पर जो प्रोसेस नंबर चार पे था, फाइल के फाइल पास पहुंचना, फिर ओपन करना, then उसके बाद थर्ड प्रोसेस क्या होता है, एनालाइज करना। ये S one, S two, S three same है। एस फोर है जहां पर मैं प्रिंट करवा रहा हूं। देखो ये जो चार प्रोसेस पर मैं बताया था ना आपको, यार ये चीज आप देखो, ये जो चार प्रोसेस है, एग्जाम्पल नंबर थ्री तक ये तीन चीज कॉमन है। एग्जाम्पल नंबर फोर पे बस रीड ऑपरेशन जिस तरह हम करेंगे ना वो टोटली डिफरेंट है, मतलब रीड नहीं, जहां पर हम प्रिंट करवा रहे हैं, राइट, प्रिंट करवा रहे हैं वो टोटली डिफरेंट है, राइट। देखो एग्जाम्पल नंबर फोर है, एग्जाम्पल फोर, तो बिहेवियर पे अब देखो ये डेटा फ्रेम पे हमारा पहला काम क्या है, फाइल उस जहां पर सीएसवी फाइल लोकेटेड है वहां पर गया, राइट, फर्स्ट प्रोसेस। सेकंड पे क्या हो गया, उसको ओपन करेगा, ओपन किया। थर्ड क्या कर रहा होगा, थर्ड क्या करे, एनालाइज करेगा, मतलब पूरा रीड करके। और जो चौथा प्रोसेस है वो प्रिंट कर रहा, मतलब कैसे प्रिंट करवाना चाहते हो, तो मैं प्रिंट नहीं करवा रहा हूं, अब मैं प्रिंट का जो तरीका है ना वो टोटली वहां पर चेंज हो जा रहा है, राइट। अब हमें क्या करना है, रो बाय रो, जो हमारा एक्सप्लेनेशन था कि टू डायमेंशनल एरे को रो बाय रो स्कैन करते हैं, तो सेम प्रोसेस पे जाएंगे, हम फॉर लूप करेंगे, मतलब एक बार में एक रो को रीड करेंगे। रिपीटेशन प्रोसेस है, मतलब देखो यहां पर प्रॉब्लम करोगे इसलिए मैं थोड़ा, अब देखो जो प्रोसेस है ना, एग्जाम्पल नंबर थ्री में क्या किया था, हम रीड किया डेटा फ्रेम पे लोड करके एंड लास्ट में क्या प्रिंट कर दिया था, मतलब एक बार में सारा वो प्रिंट कर दिया। अब जो एग्जाम्पल नंबर फोर में जो चेंजेस है ना, यहाँ पर चेंजेस क्या है कि हम जो प्रिंट करवा रहे हैं एक बार में नहीं करवाएंगे, रो वन बाय वन, मतलब एक बार में एक रो प्रिंट करेगा एंड then उसके बाद ये सीक्वेंस होगा। तो मतलब रिपीटेशन प्रोसेस है, मतलब row number zero, row number one ये प्रिंट करेगा, row two, row three, row four, right. और देखो जब भी सीएसवी फाइल होता है ना तो उसके अंदर हेडर होता है, मतलब हेडर मतलब कॉलम का नेम होता है, then series start होता है, then series start होता है। जो डेटा होता है, कभी भी जो स्टैंडर्ड OHLC data हमारे पास रहेगा उसमें कॉलम नेम रहेगा, राइट। अगर कॉलम नेम नहीं है तो आप अगर अपने से बना दो या जो भी प्रोग्राम है, राइट, पाइथन पे करेंगे वहां पर हम चेंजेस करेंगे, बस आप पेशेंसली और वेट करो, राइट। देखो ये कॉलम नेम है एंड इसके पास ये डेटा है, राइट। अब हम जो रीडिंग जब जो हम आउटपुट करेंगे, जहां पर हम प्रिंट करवाने वाले हैं, एक बार में नहीं करवाएंगे, वन बाय वन प्रिंट करवा रहे हैं, मतलब हम फॉर लूप के थ्रू सारा ये रीडिंग प्रोसेस यूज करेंगे, फॉर लूप के थ्रू हम सारा ये रीड अचीव करेंगे। I think ये चीज आप लोग समझ रहे हो, मैं अननेसेसरी बोला जा रहा हूँ यार, क्वेश्चन है नहीं। देखो जो हमारा फॉर लूप का सिंटेक्स है ना, बस थोड़ा सा इसमें चेंजेस, मतलब सिमिलर है, बस थोड़ा सा चेंजेस है। देखो क्या करना, फॉर हम लिस्ट में कैसे करते थे, आइटम होता था तो यहां पर रोज आ जाएगा इन लाइक ये होता है जो डेटा फ्रेम है, टू डायमेंशनल जो डेटा स्ट्रक्चर है ये। एंड then उसके बाद ना हमें क्या करना है कि हमें वन बाय वन रीड करना है, one by one row read करना है। तो आइटरेट जो रो होता है, लाइक ये फंक्शन को आप कॉल कर दोगे तो अब ये क्या बोलेगा कि वन बाय वन हम डेटा बस पास कर रहे हैं, राइट। अब देखो जो आइटरेट रो है ना, ये इंडेक्सिंग बेस्ड है, मतलब ये अब इंडेक्सिंग क्या होता है वो भी बता ही देता हूं ना कि प्रॉब्लम ना करे। देखो फ्री स्टाइल पे बता देता हूं। जैसे वन डायमेंशनल पे क्या होता है ना, अगर हमारा इंडेक्सिंग मिल जाता है, इंडेक्स मिल जाता है, तो हम क्या करते हैं, read, read, write, update, insert, सारा ऑपरेशन इजीली अचीव कर पाते हैं, राइट। टू डायमेंशनल पे भी सेम है। सपोज करो मेरे पास दो कॉलम है, स्टॉक नेम, स्टॉक नेम और, और उसका टोकन है, राइट, टोकन है। जैसे H D F C bank है, इसका टोकन वन है, टाटा मोटर दो स्टॉक है, राइट, टाटा मोटर इसका टोकन नंबर टू है, तो ये टू डायमेंशनल है। अगर हम इसको ना इंडेक्स वाइज अगर देखना चाहते हैं, अगर H D F C print करवाना है, जैसे मैट्रिक्स मेथड में होता था, ये रो नंबर जीरो है, लाइक ये column zero, column one, row zero, row one. अगर इस आइटम को हमें रीड करना है एच डी एफ सी को, तो हमें कॉलम नंबर जीरो, लाइक ये कॉलम जीरो रो नंबर जीरो पे, राइट, तो जीरो जीरो अगर करोगे ना तो हम एच डी एफ सी को रीड कर लेते हैं। अगर टाटा मोटर को रीड करना है तो column zero and then index क्या होगा, नहीं रो, रो हमारा वन आ गया, सॉरी सॉरी मैं यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम कर रहा हूं। देखो जैसे हम वन डायमेंशनल एरे, जैसे लिस्ट पे हम क्या कर रहे थे कि जो भी हमारा डेटा था हम उसको इंडेक्सिंग पे सारा इंप्लीमेंट कर रहे थे। इंडेक्सिंग मतलब जिससे हम इंसर्ट, अपडेट, डिलीट या ये जो बेसिक ऑपरेशन है इजिली इंडेक्स से हम अचीव कर पा रहे थे, राइट। तो टू डायमेंशनल में भी सेम है, जो हमारा डेटा फ्रेम है उसमें भी हम इंडेक्स को अच्छे से यूज कर सकते हैं, राइट, इंडेक्स को यूज कर सकते हैं। जैसे ही सपोज करो ये कॉलम zero row zero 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 one यहां पर आ गया, ये वन जीरो ये वन वन, राइट। अगर हमें इस आई, इस सेल का वैल्यू अगर रीड करना है तो जीरो जीरो इंडेक्स प्रिंट करोगे। अगर इस सेल पे जो भी आइटम है उसको अगर प्रिंट करना चाहते हो तो आप क्या बोलोगे, रो वन कॉलम नंबर वन पे जो भी वैल्यू रहेगा वो प्रिंट हो जाएगा। सपोज करो यहां पर जो आइटम प्रेजेंट है उसको प्रिंट करवाना है तो row number one column number one दोगे तो ये प्रिंट हो जाएगा, राइट। मतलब हमें डायरेक्टली हम जंप कर गए, हमें सर्चिंग और इंसर्ट अपडेट डिलीट ये इजीली अचीव हो जाता है इंडेक्स पे, ये चीज आप लोगों को पता है। सेम चीज इस पे देखो, हमें ना अगर इस आइटम को रीड करना है तो रो नंबर क्या हो जाएगा वन, कॉलम नंबर क्या हो जाएगा जीरो, राइट। मतलब रो हमारा जो कंप्यूटर सिस्टम है वो जीरो से स्टार्ट होता है, zero one zero one, right. तो zero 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 one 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 zero one one, right. इस फॉर्मेट पे हम सारा टू डी का इंप्लीमेंटेशन करते हैं। अब देखो जो आइटरेट रो है ना, ये क्या कर देता है, ये साथ में ना एक इंडेक्स प्रिंट करेगा, मतलब कौन सा रो को आप रीड कर रहे हो ना, ये आपको इंडेक्स भी साथ में ये प्रिंट करके देता है, समझ रहे हो ना, मतलब एक इंडेक्स देगा, इंडेक्स इंपॉर्टेंट है। अब जो इंडेक्स है ना, अब हम क्या करना चाहते हैं, प्रिंट स्टॉक नेम इज, हमें इंडेक्स से भी मतलब नहीं है, बस ये रिटर्न करता है तो हमें स्टैंडर्ड वो यूज करना पड़ेगा। जब भी आइटरेट रोज आप यूज कर सकते हो, लाइक मल्टीपल वेज है, एक लेंथ के थ्रू आप फॉर लूप यूज कर सकते हो। मैं जो डेटा फ्रेम के कॉन्सेंट्रिक पे अगर बात किया जाए ना, तो आइटरेट रो काफी इजी होता है और काफी ये ऑप्टिमाइज्ड है, राइट। मैं बताता हूँ क्यों। अब देखो जो रो है ना, अब रो क्या कर रहा है, हमें अब इस कॉलम पे फोकस करो। तो जब हम एक बार में एक लूप रन करेंगे, रीड करेंगे, तो हमारे इस हेडर पे जो जो वैल्यू लोकेटेड है ना, मतलब जो जो आइटम लोकेटेड है वो सारा वो प्रिंट करके देगा। समझ रहे हो आप ये चीज। अब देखो मुझे सिंबल रीड करना है, तो मुझे ये सिंबल जो फर्स्ट कॉलम पे है, मतलब जो फर्स्ट कॉलम है, मुझे उसका नाम ये प्रिंट करके देगा। तो सिंबल है, देखो अब मैं इसको रन करता हूं, देखो अब क्या हो रहा है ना, जो प्रिंट आ रहा है stock name is W I P L, सारा स्टॉक्स को ये रीड कर दिया, सारा स्टॉक्स को रीड कर दिया। अब मेरे पास स्टॉक आ गया, अब मुझे चार वेरिएबल चाहिए, open, open, high, low, close, right. अगर open, high, low and close, ये वैल्यू इसका डेटा मुझे चाहिए। तो डेटा कैसे है, रो वैल्यू से, मतलब वन बाय वन हम स्कैनिंग कर रहे हैं, तो रोज और जो कॉलम का नेम है, ओपन कॉलम का नेम क्या है, देखो ओपन कॉलम का जो फाइल में नेम होगा ना वैसा आप दोगे, राइट। देन हाई के लिए आप क्या बोल रहे हो, रोज हाई एंड सेम चीज है, अगर लो के लिए, तो लो के लिए है कैपिटल्स आ रहा है, राइट। अगर क्लोज के लिए अगर मुझे रीड करना है तो क्लोज का भी क्या है, प्रीवियस हाई, इस वैल्यू को मैं कॉपी कर लेता हूँ, राइट। तो ये मेरे पास सारा वैल्यू, मतलब जिस तरह का हम देखना चाहते हैं ना, डेटा हमारा किस फॉर्मेट पे होना चाहिए, तो ये इस फॉर्मेट पे मुझे दे रहा है। अब एक स्टेटमेंट बनाते हैं, राइट, स्टेटमेंट प्रिंट O H L C data for stocks. अब देखो मैं ना स्ट्रिंग मैनिपुलेशन, स्ट्रिंग इंटरपोलेशन से यूज कर लेता हूं एफ के थ्रू, लाइक स्ट्रिंग कमांड है। तो यहां पर क्या होगा ना, स्टॉक का नेम है तो स्टॉक का नेम मुझे ये वेरिएबल दे देगा, ये variable, and let's say open high low close है ना, ओपन हाई, और यहाँ पे प्रॉब्लम क्या रहा है, डबल इन्वर्टेड है, तो ठीक है, तो मैं इसको सिंगल इन्वर्टेड कर देता हूँ। स्ट्रिंग एंड ओपन का जो वैल्यू है, लाइक ओपन को मैं ओ से डिनोट कर रहा हूँ, ओपन आ जाएगा यहाँ पर, then high close, right. अब जो वैल्यू में वेरिएबल डिफाइन है सारा पास कर दो। ऑलराइट, अभी स्टेटमेंट का कोई रिक्वायरमेंट है नहीं। अब मैं इसको रन करता हूँ, I think कुछ एरर बताना चाहिए, लेट जैसे, हाँ देखो अब जो स्टेटमेंट है मैं वन बाय वन रीड कर रहा हूँ डेटा फ्रेम को, तो OHLC data for stock Zee Media open आ गया, हाई लो क्लोज। मतलब पहले वाले में क्या था ना, अगर मैं ये वाला एग्जांपल को रन करता हूँ तो इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा था कि सारा डेटा फ्रेम जैसा डेटा प्रेजेंट था ना सारा प्रिंट कर दिया। अब इसमें हम मैनिपुलेशन कर पाए। नेक्स्ट जो एग्जांपल है एग्जांपल नंबर फोर, इसमें मैनिपुलेशन कर पाए, मतलब डेटा जैसा है दोनों में डेटा सीएसवी फाइल से ही आ रहा है, दोनों में डेटा सीएसवी फाइल से आ रहा है, पर इस वाले में क्या है ना, जैसा डेटा आ रहा था हम वैसा प्रिंट करवा रहे थे, तो वो प्रॉब्लम कर गया। अब जो एग्जाम्पल नंबर फोर पे हमने प्रिंट जो स्टेटमेंट है जहां पे आउटपुट डिलीवर करना है वहां पर थोड़ा सा चेंजेस किए हम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से, राइट। अब देखो I think example number four clear है। अब हम एग्जाम्पल नंबर फाइव, फाइव पे मूव कर रहे हैं। देखो I think आपको एग्जाम्पल नंबर फोर क्लियर है। अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल में मूव करते हैं, सारा सेम फाइल को ही यूज करेंगे। अब हम कुछ बैक टेस्टिंग रिजल्ट कैसे इंप्लीमेंट होता है वो सारा चीज पे हम आगे स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहे हैं, राइट। अब हमारा जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है उस पर हम क्या करेंगे, अभी देखो ना इस पे क्या आ रहा है कि जितने सारे स्टॉक्स है ना, मतलब जो चीज जो स्टॉक्स का नाम मैं जानता भी नहीं हूँ, जिससे मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर स्टार्टिंग पे आप आओ, लाइक ये सारा स्टॉक नेम क्या है मुझे नहीं पता, ये क्या है, I think ये बॉन्ड वगैरह कुछ होगा, तो ये सारा नाम है। मैं क्या करना है, सीरीज पे आप फिल्टर करना चाहता हूं, मतलब अब सपोज करो जो रो है ना, अब कुछ इस पे फिल्टर करना चाहता हूं। एग्जाम्पल नंबर इसी पे मैं बता देता हूं ताकि टाइम बच जाए हमारा। इफ जो सीरीज है ना series सिर्फ EQ रहेगा ना, EQ रहेगा तो वो सिर्फ हमें प्रिंट करके देगा जो EQ series पे बिलोंग करता है। मतलब हमारा सीरीज नंबर ये, मतलब सेकेंड कॉलम पे, ये फर्स्ट कॉलम सिंबल हो गया, सीरीज है, सीरीज पे जहां पर EQ है, EQ से मतलब क्या होता है, इक्विटी डिनोट कर रहे हैं, मतलब बस जान लो थोड़ा सा फाइनेंस वर्ल्ड पे हम लोग काम कर रहे हैं ना, तो इक्विटी मतलब EQ से इक्विटी होता है, इक्विटी इसका शॉर्ट फॉर्म क्या है, EQ। जहां पर लाइक अब जो ये प्रिंट स्टेटमेंट है ये तभी बनेगा ना जब हमारा EQ statement है, मतलब स्कैन तो सबको करेगा, यहां पर हमें सीरीज प्रोवाइड करना है। कंडीशन बना देते हैं, if series equals to equals to, ये सीरीज के अगर बराबर है, राइट, सीरीज के बराबर है तो आप क्या करोगे, प्रिंट स्टेटमेंट करोगे, एल्स नहीं करेंगे, राइट। अब देखो सेम एग्जांपल को थोड़ा मॉडिफाई किया हूं। अब इसमें ना जो स्टार्टिंग का वो वेरिएबल आ रहा था मैं उसको दिखाता हूं आपको, लाइक स्टार्टिंग पे ना देखो हमारा डायरेक्टली पहले जो वो नेम आ रहा था गवर्नमेंट बॉन्ड का, वो सारा चीज नहीं है, सिर्फ वो प्रिंट हो रहा है जिसका सीरीज EQ से बिलोंग करता है, राइट। ये हमारा एक फिल्टर का फर्स्ट एग्जांपल है, एग्जांपल नंबर फोर पे। अब हम एग्जांपल फाइव पे मूव कर रहे हैं जहां पे हम सिंपली स्टॉक सर्च करेंगे। अब क्या हो रहा है कि हम बस एक सिंपल से किए सारा स्टॉक ये प्रिंट कर दे रहा है। अब हमें इसमें कुछ लिमिटेड स्टॉक्स पे ही काम करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे। देखो एग्जाम्पल नंबर फाइव पे, एग्जाम्पल नंबर जो फाइव है इसमें हम क्या करेंगे, एक फंक्शन बनाएंगे, एक फंक्शन हमारा इंप्लीमेंटेशन रहेगा, राइट। इस पे हम NSE 500 जितने भी स्टॉक्स है ना, NSE 500 जितने भी स्टॉक है, ये NSE site से मुझे CSV format पे ये एक फाइल दे देगा, राइट। एक फंक्शन पे हम क्या करेंगे, रीड करेंगे, रीड करेंगे मतलब NSE 500 जो स्टॉक्स देगा इस पे मल्टीपल कॉलम होता है। मैं सिर्फ स्टॉक को रीड करके और एक लिस्ट में स्टोर करूंगा। मतलब लास्ट एग्जाम्पल पर अगर रिकॉल करवो, करोगे ना तो हम क्या कहते हैं, सारा को ना मतलब पाइथन पे हार्ड कोड किए थे, हार्ड कोड किए थे, तो वो चीज़ सही नहीं होता है। मतलब कभी भी आप रियल लाइफ एप्लीकेशन बनाओगे तो हार्ड कोड को कम से कम यूज किया जाता है। कल के डेट पे सपोज करो टाटा मोटर है, टाटा मोटर आप ये हार्ड कोड कर दिए कोड पे, राइट, इसका नाम चेंज होके T A T A M हो गया, राइट, ये नाम चेंज हो गया। तो ये सारा चेंज है तो आपको कोड में चेंज करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि हम डायनेमिक रखते हैं, मतलब थोड़ा फ्लेक्सिबल रखते हैं कि जो हमें फाइल हमें नाम देगा ना, हम उसके हिसाब से काम करेंगे, राइट। तो एग्जाम्पल नंबर फाइव है, एक फाइल रीड करेंगे, उसमें जितने भी स्टॉक्स हैं ना, इंपॉर्टेंट स्टॉक्स है, उसको रीड करके और स्टोर करेंगे एक लिस्ट पे, राइट। एक सिंपल सा एक एग्जाम्पल हमारा रहेगा, एग्जाम्पल नंबर फाइव।
तो हमें क्या, हमें ना जैसे एग्जांपल नंबर फाइव के लिए हमें डेटा चाहिए होगा। फॉर एग्जांपल नंबर फाइव हमें डेटा चाहिए होगा, तो एनएसई भाव कॉपी हम जो साइट है उसको विजिट कर लेते हैं, राइट। I think ये लेक्चर काफ़ी लंबा हो जाता है कि मैं एक लेक्चर पे ना मतलब पाँच मिनट का वीडियो कंप्लीट नहीं कर पाऊंगा, राइट। मेरे पास भी वो लिमिटेशन है। मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ कि कुछ टॉपिक बताया कुछ टॉपिक ओमिट कर दिया, नहीं। जैसे जैसे आप प्रोग्राम डिज़ाइन करोगे, कोड करोगे ना, तो आपको प्रॉब्लम आएगा, एरर आएगा। अभी तक ना मैं एरर पे एक भी काम नहीं किया हूँ, मतलब मोस्टली एक या दो एरर दिखाया हूँ। जब आप रियल लाइफ एप्लीकेशन trading बनाओगे ना तो एरर आपके पास आएगा, राइट। वो चीज़ के पास आपके पास कैपेबिलिटी होना चाहिए कि हम खुद वो सॉल्व कर पाए। तो इसलिए वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाता है। मैं हर चीज़ ट्राई कर रहा हूँ कि आपको एक्सप्लेन करूँ क्यों यूज़ कर रहा हूँ, क्या बेस्ट तरीका है, राइट। तो देखो NSE 500 stock list, NSE site से, राइट। सारा जो हम डेटा ले रहे हैं एनएसई साइट से ही ले रहे हैं, राइट। तो जो देखो डेटा लिस्ट फॉर एनएसई, ये लिंक पे क्लिक करोगे तो हमें एक फाइल दे देगा। परफेक्ट, ये फाइल मेरे पास आ गया है, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और जो हमारा डेटा फोल्डर है ना मैं उस पर प्लेस कर दे रहा हूँ, राइट। तो डेटा फोल्डर के लिए मुझे एक्सप्लोर पेज पे जाकर ओपन एक्सप्लोर, लेट्स इसका नाम चेंज कर देता हूँ, ठीक है। हम्म, अब हमारा एग्जाम्पल नंबर फाइव है, तो एक फंक्शन बनाते हैं डेफ रीड एनएसई 500। मुझे फाइल पाथ चाहिए होगा, राइट। ये फाइल नेम तो इजीली हो गया, पर फाइल पाथ है वो चाहिए होगा, राइट। तो मैं क्या कर लेता हूँ ना, डायरेक्टली कॉपी कर लेता हूँ, ये है ना, कॉपी कर लिया। देखो इसमें ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये प्रॉब्लम करेगा यूनिकोड का, I think ये यूनिकोड का प्रॉब्लम करेगा। तो मैं क्या करता हूँ ना, इसको भी ज्वाइन कर देता हूँ स्टेटमेंट को। इंस्टेड जो प्रॉब्लम करे उसको ज्वाइन कर दो आप।
ये अब से स्टार्ट कर दो। आई थिंक ये ज्वाइन हो गया हमारा, नहीं सॉरी इस फॉर्मेट पे होगा। ऑलराइट, ये हमारा फाइल का पाथ आ गया। अब हमें रीड करना है ना, तो रीड करने के लिए हम क्या करें, पांडास का जो रीड फंक्शन है उसको कॉल करेंगे, रीड सीएसवी फाइल। क्योंकि सीएसवी फॉर्मेट पे तो एक डेटा फ्रेम बनाते हैं, डेटा, डेटा फ्रेम को D F underscore N S C five hundred, five hundred. I think ये फाइल को मैं एक और व्यू करवा देता हूँ कि किस तरह का आइटम इसमें प्रेजेंट है, मतलब क्या क्या कॉलम है। एक कॉलम नेम हमें चाहिए तभी जाके हम एक पर्टिकुलर इंडेक्स को रीड कर पाएंगे, राइट। देखो इसमें ना जो हमारा काम का ये चार पांच कॉलम है, जो हमारा मेन इंपॉर्टेंट काम है ना ये है, मतलब कॉलम नंबर सी पे आप फोकस करोगे तो ये इंपॉर्टेंट है, बाकी ये इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट। तो ठीक है, हम कॉपी कर लेते हैं इसका कॉलम नेम, कॉपी हो गया। तो मैं print example five read all NSE 500 stocks. जो कॉलम नेम है, देखो कॉलम नेम, ओह सॉरी, कोई इशू नहीं, कोई इशू नहीं, मैं इसको कमेंट करके फिर लास्ट में हटा दूंगा। डीएफ हमें पांडास के थ्रू ना, पांडास डॉट इसका रीड फंक्शन को कॉल करना है, रीड एंड जो फाइल पाथ प्रोवाइड करो। देखो फाइल में कुछ प्रॉब्लम होना चाहिए, जैसे मुझे देखने में ही लग रहा है कि इसमें भी यूनिकोड का एरर फिर से, मैं इसको रिजॉल्व कर रहा हूँ, मैं बताता हूँ क्यों है। देखो I think बस ये फॉर्मेलिटी के नाम पे, मतलब इसका इंटेलिजेंस ये प्रॉब्लम दे रहा, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। अब हमें क्या है, पैंडा से रीड करना, पांडास इसका रीड जो सीएसवी फाइल को रीड करता है, टेक्स्ट फाइल को रीड करता है, उसका फंक्शन का नाम क्या है, रीड अंडरस्कोर सीएसवी। ये इंपॉर्टेंट है, pandas dot read dot C S V, और जो एड्रेस है लाइक फाइल का पाथ है वो प्रोवाइड करोगे, राइट। अब देखो थोड़ा सा इसमें ऑप्टिमाइजेशन मैं बता ही देता हूँ कि एज क्यों यूज कर रहा हूँ। अब देखो यहां पर मैं डिफाइन कर रहा हूं as import pandas as PD. अब इसका मतलब क्या है ना, सॉरी दो जगह इंपॉर्टेंट है ना, पीडी है। अब देखो मैं जब, जब भी पांडास यूज कर रहा हूँ ना, जब भी पांडास यूज कर रहा हूँ तो मुझे पांडास ये लिखना पड़ रहा है, पांडास, राइट। मतलब अब पांडास के जगह मैं क्या कर रहा हूँ ना, जिसका शॉर्ट फॉर्म है, अब मैं क्या बोल रहा हूँ, जब अब पांडास को रिप्लेस कर दो पीडी से, मतलब पीडी अब इसका शॉर्ट फॉर्म हो गया पांडास का, राइट। तो देखो अब ये एरर देगा कि अब बोल रहा है कि आप शॉर्ट फॉर्म यूज करने वाले हो और आप लॉन्ग प्रोवाइड कर रहे हो, तो वो दो ड्यूल पॉलिसी नहीं चलेगा, तो इसलिए वो एरर दे रहा था, राइट।
अब एज का एज का मतलब आप लोग समझ गए कि एलियास क्यों यूज करते हैं, इसको टेक्निकली बोलते हैं एलियास, राइट। अब मैं इसको रन करूं तो मुझे प्रॉब्लम करना चाहिए, ये चीज नहीं किया, राइट। देखो अब ये सेम चीज डेटा उस पर प्रेजेंट था। अब इसमें क्या, मुझे कॉलम नंबर थ्री, मतलब ये कॉलम मुझे बस मुझे ये कॉलम इंपॉर्टेंट है, सिंबल, राइट, ये कॉलम इंपॉर्टेंट है, बाकी ये इंपॉर्टेंट है ही नहीं, राइट। ये टू डायमेंशनल पे, तो मैं क्या करूंगा, फॉर लूप से अब इसको रीड करता हूं, मतलब रीडिंग का सारा सेम है। अब फॉर लूप से ना मैं इसको फिल्टर करूंगा, फिल्टर कॉलम, सिंपल बताना, फॉर फॉर लूप कैसे करोगे, इंडेक्स, ये इंडेक्स देगा तो I D x मतलब इंडेक्स इंटीजर फॉर्मेट पे रो आप मिलेगा, एंड इन किस पे, D F N S C five hundred, ये फंक्शन आइटर रोज पे जाओगे एंड लाइक अब आपके पास वन बाय वन आप रीड कर रहे हो, राइट। अब देखो जो मेरे स्टॉक सिंबल है ना, सिंबल है, सिंबल, तो रो पे रो का कॉलम नेम दो। कॉलम नेम हमेशा स्क्वायर ब्रैकेट पे, मतलब स्क्वायर ब्रैकेट पे आप कॉलम नेम प्रोवाइड करोगे, कॉलम नेम प्रोवाइड करोगे। तो मेरा कॉलम नंबर नेम क्या है, सिंबल है, राइट। जैसा सीएसवी फाइल पे है वैसा ही नाम आपको देना है, राइट। मतलब ये बेस्ट तरीका नहीं होता है इस तरह का, बस मैं मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आप लोग को नॉलेज मतलब मेरे जैसा ही है, तो मैं ट्राई करूंगा बिगनर को जिस तरह समझाया जाता है मैं उस तरीके से आप लोग को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, राइट। ये एक तरीका नहीं है, मतलब प्रोफेशनल्स ऐसे यूज नहीं करेंगे, राइट। हार्ड कोड सारा ओमिट करते हैं, हार्ड कोडिंग हम नहीं करते हैं, राइट। देखो अब मैं इसको रीड करूंगा ना तो सिंबल, सारा सिंबल आ जाना चाहिए मेरे पास। एंड let's से इसको प्रिंट करवा रहा हूं, प्रिंट सिंबल, राइट। देखो सारा ये सिंबल मेरे पास आ रहा। अब अब जो फिल्टर का प्रोसेस है यहां से स्टार्ट हो गया। अब ये प्रिंट कर रहा है मेरे पास ना। अब मैं क्या बोला था कि लिस्ट में स्टोर करना, तो लिस्ट एनएससी 500 स्टॉक्स पे, तो लिस्ट का इंप्लीमेंटेशन ऐसा होता है। तो अब यहां पर जो प्रिंट करवा रहा हूं ना, मैं इसको इंस्टॉल करूंगा, मतलब इंसर्ट करूंगा। अब अब ये लिस्ट है, इसके पास आइटम एक भी नहीं है, आइटम कॉपी होगा, मतलब डेटा फ्रेम से जो पर्टिकुलर सिंबल नेम का जो कॉलम है ना, यहां से मैं कॉपी कर रहा हूं। तो कॉपी के लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, फॉर इंडेक्स के, मतलब वन बाय वन हम कॉपी कर रहे हैं। तो जब भी हम आइटम लिस्ट में इंसर्ट करते हैं तो मल्टीपल वेज, दो वेज से मैं बताया था, या तो इंडेक्स के थ्रू कर सकते हो, राइट। इंडेक्स पे मतलब इंडेक्स पता होना चाहिए, मुझे तो पता ही नहीं है, तो बेसिक से जो डेफिनेशन है अपेंड कर दोगे, राइट। अपेंड जो भी आइटम आपको देना है, लाइक ये आइटम, मतलब ये आइटम अब इंसर्ट हो जाएगा, अब प्रिंट नहीं करेगा। देखो मेरे पास ये आ गया, एंड लेट से जब ये सारा काम हो जाए ना, मैं रिटर्न कर दूंगा ये लिस्ट को, आई थिंक ये लास्ट क्लास में मैं बताया हूं, आप लोग समझ पा रहे हो। अगर लिस्ट को रिटर्न कर दिया, लिस्ट को अब ये रिटर्न कर दिया, अब अब ये फंक्शन कुछ मुझे रिटर्न कर देगा। लाइक लेट से एक वेरिएबल बनाता हूं गेट रिटर्न, मतलब ये कुछ रिटर्न कर रहा है मुझे, मुझे नहीं पता है क्या है। तो अब मैं इस फंक्शन के पास कोई प्रिंट नहीं करेगा। अब जो वेरिएबल है ये है, अब मैं प्रिंट इसको यहां से करवाता हूं, राइट, आउटसाइड द फंक्शन अब प्रिंट करवा रहा हूं। देखो इस फॉर्मेट पे प्रिंट कर दिया, लिस्ट के फॉर्मेट पे प्रिंट कर दिया। आई थिंक ये चीज आप लोग समझ रहे हो। तो एग्जाम्पल नंबर फाइव में हम क्या क्या यूज किए, फॉर लूप यूज किए, रिटर्न कीवर्ड यूज किए, राइट। तो ये सारा चीज पे हम सारा इंप्लीमेंटेशन हो गया। एग्जाम्पल नंबर फोर पे हम क्या यूज किए थे, देखो एग्जाम्पल नंबर फोर पे हम जो यूज किए, एक तो फॉर लूप यूज किए, उसके साथ इनसाइड में एक इफ एल्स कंडीशन यूज किया था, राइट। इफ कंडीशन, उसके बाद मल्टीपल एक स्टेटमेंट कैसे जनरेट होता है तो सारा बनाते हैं। मतलब अब समझ रहे हो कि हम हायर लेवल पे आ गए हैं। तो जो भी हमारा क्लास के लेक्चर का जो सीरीज होता है वन बाय वन, अब सारा डिपेंडेंट है। मतलब हम जो लेक्चर वन पे जैसा काम कर रहे थे और लेक्चर नंबर नाइन पे जो कर रहे हैं टोटली डिफरेंट है। लेक्चर नंबर नाइन पे हम टोटली ऑटोमेटिक पे मूव कर रहे हैं, वन पे मैनुअली सारा चीज कोड करना पड़ रहा था, अब हम ऑटोमेटिक प्रोसेस पे मूव कर रहे हैं। आई थिंक ये आप डिफरेंस आप समझ पा रहे हो, राइट। देखो एग्जाम्पल नंबर हमारा जो फाइव है क्लियर हो गया। अब हम एग्जाम्पल नंबर सिक्स में हम जाते हैं। अब हमारा एग्जाम्पल नंबर सिक्स है। देखो सिक्स में ना हम थोड़ा सा एक जो trading टर्मिनोलॉजी होता है, राइट, उस पर हम टोटली अब फोकस कर रहे हैं। जो डेटा हम लेंगे वो एनएसई भाव कॉपी का ही डेटा रहेगा। मतलब हमारे पास फंक्शन बना है जहां पर हम फंक्शन सीएसवी फाइल को रीड करके डेटा फ्रेम पे लोड कर सकते हैं। ये फंक्शन हमारा बना हुआ है, तब हमें इस पे दोबारा मेहनत नहीं करना है, राइट। अब हम क्या कर रहे हैं ना, देखो जो एक स्टॉक नेम मुझे मिलेगा, stock name open high low close, right. अब मैं इस पे वीक टू वीक, मतलब वीक निकालना है मुझे, वीक टू वीक रेंज निकालना है, हर स्टॉक्स का वीक टू वीक रेंज निकालना है। फाइल क्या है मतलब समझना, वीक टू वीक रेंज क्या होता है मैं बताता हूं। देखो जब भी कैंडलस्टिक डेटा होता है ना, कैंडलस्टिक होता है, कैंडलस्टिक डेटा होता है, ये इस फॉर्मेट पे होता है, इस फॉर्मेट पे होता है, राइट, इस फॉर्मेट पे होता है। इसमें ना जो डेटा होता है ओपन हाई लो क्लोज, ये चार डेटा से मिलकर ही एक कैंडल बनता है, राइट। ओपन क्या होगा, जिस प्राइस पे ओपन होता है, लेट से जिस प्राइस पे क्लोज होता है, ये चीज तो फिक्स है, ओपन क्लोज।
अगर वीक, वीक मतलब, मतलब हाई टच किया देन वापस आया एंड लो टच किया, मतलब कि ओपन इस प्राइस पे हुआ उसके नीचे गया, लो पॉइंट भी डिफाइन कर दिया एंड लेट से एक हाई टच किया और हाई के नीचे एक क्लोज डिफाइन किया, राइट। तो ये बेसिक सा स्ट्रक्चर होता है OHLC data pattern का। वीक क्या होता है? वीक होता है ये पार्ट, ये पार्ट मतलब बॉडी नहीं, ये पार्ट, ऑलराइट, ये पार्ट। तो हम क्या करेंगे, वीक टू वीक रेंज निकालेंगे हर, हर एक स्टॉक का, राइट। मतलब भाव कॉपी से हम डेटा रीड कर रहे हैं, वीक टू वीक रेंज निकालेंगे। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा आप समझ रहे हो ना, मतलब हमें ये और ये, ये पूरा एरिया कितना हुआ, रेंज कितना हुआ, वो मुझे बताना। तो इसका सिंपल फॉर्मूला क्या होगा कि हाई माइनस लो करो या लो माइनस हाई करो, मतलब कोई एक फॉर्मूला यूज कर लोगे तो आपके पास आ जाएगा, राइट। तो देखो ये पॉजिटिव भी आएगा या नेगेटिव भी आएगा, ये पॉजिटिव भी आएगा और ये नेगेटिव भी आएगा। नेगेटिव इन द सेंस, देखो अगर ओपन यहां पर होता है, क्लोज यहां हो रहा, हाई टच किया, तो जो ये रेंज क्या आएगा, मतलब हाई माइनस लो करोगे तो रेंज हमेशा पॉजिटिव आएगा, राइट। हमेशा क्या आएगा, ये पॉजिटिव आएगा। अगर लो माइनस हाई करोगे, लो माइनस हाई मतलब 8, ये 10 है, हम एज्यूम कर लेते हैं, तो 8 माइनस 10 करोगे तो कितना आएगा, माइनस टू आएगा, राइट। अगर 10 माइनस 8 करोगे तो 2 आएगा, मतलब ये फॉर्मूला यूज करोगे तो हमेशा पॉजिटिव आएगा, लो माइनस हाई करोगे तो नेगेटिव आएगा। तो ये डिफरेंसेस है, मतलब हमें मैग्नीट्यूड चाहिए, मैग्नीट्यूड चाहिए। मैग्नीट्यूड क्या होता है, जैसे मैग्नीट्यूड क्या होता है, जैसे माइनस टू और टू है, प्लस टू, तो ये दोनों ना सेम है, डिफरेंस क्या आ रहा है, साइन का डिफरेंस आ रहा है। मैग्नीट्यूड मतलब सिर्फ वैल्यू पे फोकस करो, राइट। तो ये चीज को हम प्रो-, हम दो फॉर्मूला तो इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, हमें एक फॉर्मूला चाहिए। तो वो जो फॉर्मूला है हम क्या करेंगे, एब्सोल्यूट ले लो, कोई एक फॉर्मूला आप डाल दो, मतलब या तो हाई माइनस लो कर दोगे तो सिर्फ ये मैग्नीट्यूड रिटर्न करेगा, या एब्सोल्यूट में लो माइनस हाई करोगे तो ये रिटर्न करेगा, राइट। आई थिंक ये आप समझ रहे हो, अगर नहीं समझ रहे हो तो मैं फिर से दोबारा रिपीट कर दूंगा। ये चीज एनालिसिस पे जब भी स्टॉक एनालिसिस करोगे तो ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है रेंज कैसे डिटरमाइन करने का। quant लेवल पे जो प्रोग्रामिंग होता है उसमें ये कई बार मेरे से इंटरव्यू में पूछा गया, राइट। देखो मैं समझाता हूं, जैसे वीक टू वीक रेंज निकालना है, वीक टू वीक रेंज निकालना है, ऑलराइट। जैसे ये निफ्टी है, ये कैंडल स्टिक है, इसका वीक निकालो, ये अगर हाई है तो ये लो है, तो इसका रेंज हो गया, सपोज करो ये 10 है, ये 8 है, तो 10 माइनस 8 मतलब जो ये बॉडी का लेंथ है टोटल 2 लेंथ का है, 2 लेंथ का है, राइट। अगर ये ओपन यहां पर होता है, क्लोज यहां होता है, लो ये टच करता है, हाई ये टच करता है, तो सेम चीज इसका है, मतलब 10 माइनस 2 करोगे तो 8, मतलब 8 लेंथ का ये बॉडी का रेंज होता है। मैं अगर और समझाऊं क्या आपको, आप लोग समझ पा रहे हो ना? तो हम इसको ना इंप्लीमेंट करते हैं एनएससी भाव कॉपी डेटा, हमारे पास डेटा का सोर्स क्या है, डेटा का जो सोर्स है वो एनएससी भाव कॉपी से हम ले रहे हैं, राइट। उस पर हम सारा एनालिसिस परफॉर्म करेंगे, एनालिसिस पे वीक टू वीक हम प्रिंट करेंगे, राइट। ये इंपॉर्टेंट है। अब हमारा लेक्चर काफी एडवांस पे आ रहा है, मैं सोच रहा हूँ कि बेसिक बेसिक एग्जांपल करवाने से कोई सेंस नहीं बनेगा, हमें एक्चुअल trading एनवायरनमेंट पे काम करना है, तो ये इंपॉर्टेंट एक फॉर्मूला रहेगा, राइट। अब हम एग्जाम्पल सिक्स है, तो हम क्या करते हैं ना, हमारा ये जो फंक्शन है एग्जाम्पल नंबर फोर, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन लगेगा पर आप लोग समझ समझोगे इससे, राइट, कि किस तरह हम डिजाइनिंग करते हैं। Example read stock O H L C N S C भाव कॉपी, और इसका नाम मैं दे देता हूँ लाइक रीड एनएससी भाव कॉपी, लाइक ये एक फंक्शन का नाम है जहां पे एग्जाम्पल नंबर सिक्स है हमारा। हम एनालिसिस करेंगे स्टॉक्स एनालिसिस, जहां पे हम फाइंड करेंगे week to week, week to week का रेंज निकालना चाहेंगे, राइट, ये निकालना चाहेंगे हम। तो हमारे पास सेम है। अब देखो, अब हमारे पास जो फॉर्मूला आ रहा है ना, फॉर्मूला है वो हमारा ये सेम प्रोसेस पे, भाव कॉपी रीड कर रहे हैं, फाइल रीड कर रहे हैं, दैट्स इट, मतलब कोई ज्यादा चेंजेस नहीं है। अब जो चेंजेस है अब हमें वो करना है, हमें रेंज निकालना, हमें क्या निकालना, वीक टू वीक रेंज चाहिए ना, वीक टू वीक, ओ तो मिस्टेक हो गया मेरे से, ऐसे कोई बात नहीं है, वीक टू वीक एक, एक रेंज हो गया। अब देखो हमें क्या चाहिए, हाई माइनस लो या लो माइनस हाई, मतलब मेरे पास दो मेथड है, लो माइनस हाई, या, या तो ये करो या तो आप ये, ये वाला यूज कर लो। मैं दोनों वन बाय वन करके आपको दिखाता हूं कि प्रॉब्लम क्या होता है। जब तक जब रियल लाइफ प्रॉब्लम से आप कॉम्पीट नहीं करोगे तो देखो, पहला मैं ये केस को लेता हूं, राइट। अब सीरीज मैं यहाँ ये स्टेटमेंट है, मैं इसको थोड़ा चेंज कर रहा हूँ, राइट। चल से stock and week to week range, मैं एक स्टेटमेंट बनाऊंगा वीक टू, सॉरी ये वेरिएबल मैं प्रिंट कर पा रहा हूँ। हम्म। देखो मैं समझाता हूँ क्या लिख रहा हूँ, अभी आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा। देखो ये एग्जाम्पल नंबर फोर से स-, काफी सिमिलर है, मतलब है वही वही एग्जाम्पल, मैं थोड़ा चेंजेस क्या किया हूँ, ओपन हाई लो क्लोज, ये चीज तो रीड कर रहा था ना, मुझे वीक टू वीक रेंज निकालना है, तो उसके लिए हमारे पास दो फार्मूला है, ओपन माइनस हाई या लो माइनस हाई करो, बस मैग्नीट्यूड का अंतर है। मैग्नीट्यूड अभी मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं इसको बताता हूँ प्रॉब्लम कहाँ पे आएगा, राइट। अब इसको रन करो, अगर आप एग्जाम्पल नंबर सिक्स को मैं फंक्शन को ले लेता हूँ एंड लाइक जस्ट इसको प्रिंट करवाता हूँ, हमें कोई आर्गुमेंट देना नहीं है। देखो O H L C data for जोटा, मतलब अल्फाबेटिकल ऑर्डर पे प्रिंट कर रहा है, वीक टू वीक 1.0111, तो कहीं पर नेगेटिव आना चाहिए, मतलब मुझे जो प्रॉब्लम है ना वो दिखाना, मतलब प्रॉब्लम आना नहीं चाहिए। जैसे हाई माइनस लो करोगे तो भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, या लो माइनस हाई, मतलब हमें रेंज एक मिल गया, राइट। हमें क्या हो गया, एक रेंज मिल गया। देखो एक रेंज मिल गया। अब हम जो डिजिट है ना, डेसिमल का डिजिट है, हम उसको फिल्टर करना चाहते हैं, बस डेसिमल का दो डिजिट तक ही कंसिडर करना चाहते हैं। देखो प्रॉब्लम आप लोग नहीं देख पा रहे, मतलब प्रॉब्लम है नहीं, जस्ट कि मैं खुद ही एक प्रॉब्लम बना रहा हूँ। देखो डेसिमल के बाद मल्टीपल डिजिट तक वो प्रिंट कर रहा है, बस मुझे दो डिजिट ही चाहिए। तो मैं क्या करूंगा ना, जो वीक टू वीक है इस पर मैं थोड़ा फिल्टर कर दूंगा, मतलब राउंड, राउंड एक फंक्शन है, आप कॉल करोगे, राइट। कितने डेसिमल कितना चाहिए, मुझे दो डिजिट चाहिए, तो कॉमा देने के बाद एक जितने डिजिट चाहिए आप वो प्रोवाइड करोगे, राइट। अब मैं इसको रन करता हूँ, देखो है ना, week to week range 3.45। I think example number हमारा जो सिक्स है ये आप लोग को क्लियर है, राइट। अगर आप, अगर आप same to same body to body निकालना चाहते हो, लाइक बॉडी टू बॉडी, मैं एक और वेरिएबल डिफाइन करता हूं, body to body range, right. देखो बॉडी टू बॉडी रेंज निकालना तो इसमें वीक का कंट्रोल नहीं होता है, मैं ये भी समझा ही देता हूं। देखो जो बॉडी टू बॉडी रेंज होता है, बॉडी टू बॉडी रेंज, ये कैंडलस्टिक है, मतलब हमें वीक का इंपॉर्टेंट रोल नहीं है, मतलब ये जो बाउंड्री है ना एक्चुअल में जो एक्चुअल बॉडी है उसका हमें रेंज चाहिए। तो रेंज दो मेथड से निकल सकता है, या तो ओपन माइनस क्लोज करो, राइट, तो ये हमेशा अपने हिसाब से वैल्यू देगा, राइट। ओपन माइनस क्लोज करोगे या क्लोज माइनस ओपन रहेगा। अगर आपको पॉजिटिव चाहिए तो इसमें मैग्नीट्यूड का डिफरेंसेस आएगा, ये अपने हिसाब से यूज कर लोगे, राइट। अगर डिफरेंसेस मुझे नहीं पता कौन सा डिफरेंस करेगा तो आप एब्सोल्यूट मेथड यूज कर लो, तो वो आपको इजी आंसर दे देगा, मतलब साइन रिमूव कर देता है, राइट। तो यहां पर क्या करना पड़ेगा, क्लोज माइनस ओपन, यहां पर वीक टू वीक हो गया। लाइक मैं इंस्टेड ना, ओ सॉरी, जैसे डब्ल्यू टू डब्ल्यू दे रहा हूं शॉर्ट फॉर्म, ताकि मेरा स्पेस बच जाए। वीक टू वीक हो गया एंड लास्ट में body to body, right, B T ऑलराइट, ये एक फॉर्मूला हो गया, इसके अंदर मैं जो भी मेरा कैलकुलेशन आ रहा है ये प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। I think open में कुछ प्रॉब्लम है, मैं इसको सॉर्ट आउट करता हूँ। देखो ओपन जैसा वेरिएबल डिफाइन किया था वैसा मुझे प्रोवाइड करना है ना, तो इसलिए प्रॉब्लम कर रहा है। अब मैं इसको रन करता हूँ, ये क्या बोल दिया, एरर बताया। अब एरर क्यों है ये, I think ये चीज़ आप लोग समझ रहे हो। ये ओपनिंग ब्रैकेट है, ये बोल रहा है opening bracket was never closed, मतलब हमें क्लोज करना पड़ेगा ना। देखो वीक टू वीक आ गया, बॉडी टू बॉडी आ गया, राइट। मैं एक एनालिसिस एक चीज़ और बता देता हूँ, I think ये चीज़ आप लोगों को या होना चाहिए, मतलब अगर कैंडलस्टिक डेटा पे आप ट्रेड पैटर्न जनरेट करते हो ना, तो ओपन हाई माइनस लो के अंदर ही ओपन माइनस क्लोज होगा, राइट। समझना, जो हाई माइनस लो ये एरिया है तो ओपन माइनस क्लोज इसके अंदर होगा, मतलब वेन डायग्राम से समझना चाहोगे तो ओपन माइनस क्लोज हमेशा इसके अंदर होगा, ये कभी नहीं होगा। ओपन माइनस क्लोज ये रहे और हाई माइनस लो, कभी ये चीज वैलिड है ही नहीं। I think ये चीज आप लोग जानते हो, मतलब मैं एक बस एक रिपीट कर दिया हूँ, ये extra information is not allowed. तो हमारा एग्जाम्पल नंबर सिक्स क्लियर हो गया। अब हम एग्जाम्पल नंबर सेवन में मूव कर रहे हैं। अगर अभी तक आप लोग बने हो ना, तो मैं बस आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं कि बस आप लाइक कमेंट सब्सक्राइब करते रहिए, राइट। कमेंट कुछ भी हो, कमेंट करना बहुत मस्ट है, राइट। कमेंट करोगे तो क्या होता है, चैनल ना ग्रो करने देगा, यूट्यूब ऐसे ग्रो करने नहीं देगा मुझे, राइट। अब देखो एग्जाम्पल नंबर सेवन मूव करने से पहले ना, हमारा जो स्टार्टिंग वीडियो का ओवरव्यू था उसमें कुछ कुछ पॉइंट्स क्वेश्चन थे, अब देखता हूँ कि उसमें हम कितना मैं क्लियर कर चुका हूँ, राइट। देखो इसको जूम करता हूँ, जो जो चीज़ हो चुका है मेरे साइड से मैं एक्सप्लेनेशन दे दिया हूँ, तो वो सारा मैं टिक कर देता हूँ। देखो डेटा फ्रेम हो चुका, फाइल टाइप अवर से डेटा टाइप ये भी मैं बता दिया हूँ, राइट। फाइल एक्सटेंशंस कैसे निकालते हैं प्रॉपर्टीज पे, राइट क्लिक करोगे प्रॉपर्टीज पे जाओगे तो आपको एक्सटेंशंस मिल जाएगा। सेपरेट कैरेक्टर मैंने बताया, data stored in tabular format ये हो चुका, how to use third party library ये भी हम कंप्लीट कर दिए, Pandas को इंपोर्ट कैसे करते हैं, what is CSV file ये भी हो चुका, रीड फाइल फ्रॉम पाथ ये हो चुका, ये राइट बचा हुआ है। अब देखो कुछ, अब हमारे पास लिमिटेड दो ऑपरेशन है, सेपरेट कैरेक्टर और डेलिमिटर। देखो इसका ना बेसिक एग्जाम्पल क्या है, ये जो सीएसवी फाइल हम बोलते हैं ना, सीएसवी फाइल ये होता है क्या है, मतलब इसका जो फुल फॉर्म है कॉमा सेपरेटेड वेरिएबल, राइट। ये होता है कॉमा सेपरेटेड वेरिएबल। सीएसवी का मीनिंग क्या होता है, कॉमा सेपरेटेड वेरिएबल। I think ये चीज आप लोग को विजिबल है, राइट, कॉमा सेपरेटेड वेरिएबल। अब सपोज करो ये मेरा एक, एक प्लेन फाइल है, टेक्स्ट फाइल है, यहाँ पर मैं स्टॉक का नाम डाल रहा हूँ टाटा मोटर बाय और 100 क्वांटिटी, लेट से 700 प्राइस पे मैं बाय कर रहा हूँ। अडानी पावर बाय कर रहा हूँ 20 क्वांटिटी और लेट से 450 पे मैं बाय कर रहा हूँ। ये दो एक, एक टेक्स्ट फॉर्मेट पे लिखा हुआ है, राइट। अब जो रीड कर रहा है, मतलब बताया था ना कि रीड करने का जो प्रोसेस होता है, मतलब बुक में जाओगे तो तीन प्रोसेस में बताया है, राइट। मतलब पहले आप फाइल पे ओपन करोगे, फाइल को ओपन करोगे, एनालाइज करोगे, मतलब पार्स करोगे, इसको टेक्निकली पार्सर बोलते हैं। एंड थर्ड क्या है, आप आइटम को रीड करोगे। ये प्रोसेस होता है रीड का, ओपन, एनालाइज और रीड पे। जब इस फाइल को ओपन करोगे तो सबसे पहले आपको क्या करोगे, रीड करोगे, मतलब ओपन हो गया, एंड then analyse करोगे। तो एनालाइज में ना, मतलब उतना कंप्यूटर का दिमाग नहीं है कि इवेलुएट कर पाए, लाइक हमें तो देखने पता चल रहा है ये टाटा मोटर है, ये बाई है, ये क्वांटिटी ही है, पर ये चीज़ सेपरेट आउट नहीं कर पाएगा, ये चीज़ सेपरेट आउट नहीं कर पाएगा। मतलब टी और बी क्या है, मतलब ये दोनों एक, एक सिंबल, एक स्ट्रिंग एज्यूम कर सकता है ना, मतलब टी कॉमा बी। तो उसके लिए क्या है, हमें थोड़ा सा इसमें इंट्यूशन प्रोवाइड करने के लिए, थोड़ा दिमाग देने के लिए हम बोलते हैं जो आइटम है ना उसको सेपरेट कर दो कॉमा से, मतलब कॉमा से सेपरेट कर दो। अब जो ये आइटम, ये जो पहला रो को रीड करेगा, अब ये टी रीड करेगा, कॉमा दिखा स्टॉप, then बी रीड किया, कॉमा दिखा स्टॉप, देन 100 रीड किया, कॉमा दिखा स्टॉप, देन 700, 700 के बाद कुछ नहीं है, तब नेक्स्ट रो पे रीड हुआ। मतलब फॉर्मेटिंग क्या है, टी दिखा, कॉमा दिखा, स्टॉप करेगा, नेक्स्ट, नेक्स्ट एक आइटम बनाएगा, राइट। मतलब कॉमा बाय कॉमा वो स्प्लिट कर रहा है, कॉमा बाय कॉमा वो स्प्लिट कर रहा है, मतलब चाकू चला रहा है, टी बी 100, जहां पे कॉमा वो चाकू चला रहा है, मतलब डेलिमीटर। ये जो कॉमा है ना, इसको बोलते हैं सेपरेटिंग कैरेक्टर, सेपरेटिंग कैरेक्टर। तो कॉमा जब भी सीएसवी फाइल होता है ना, वो कॉमा से सेपरेटेड होता है, राइट, वो कॉमा से सेपरेटेड होता है। अब देखो, अब जो एक्सचेंज है ना, एनएससी का एक्सचेंज है, वो कुछ डिफरेंट डिफरेंट एक्सचेंजेस कंसिडर करता है। जैसे वो हमें फीड जो देता है, मार्केट फीड देगा, ये तो ब्रोकर हमें देता है तो वो काफी फिल्टर्ड डेटा होता है, मतलब फिल्टर्ड स्ट्रक्चर होता है, फिल्टर्ड स्ट्रक्चर देता है। जो एनएसई देता है, जो ब्रोकर को देता है, ये ना मतलब इस पे ऐसा फिल्टर्ड नहीं होता, ये एक बार में पूरा, मतलब इसके पास high, highest power of competition है, तो एक बार में काफी ये फ्लडिंग करता है। मतलब एक बार में सपोज करो जितने टिक हो रहे हैं ना, सारा एक बार में फ्लड दे देता है। ब्रोकर तो ब्रोकर से जो हम लेते हैं ना वो काफ़ी स्ट्रक्चर्ड होता है, पर एनएसई पूरा फ्लड कर देगा, आपको लेना है लो, नहीं लेना है मत लो, सिंपल सा स्टोरी होता है फीड का। तो जो कैरेक्टर होता है ना, मतलब फीड का ओपन हो रहा है, ओपन किस प्राइस पे, वो हाई किस प्राइस पे, लो क्लोज, ये एक स्ट्रिंग बना के दे देगा। ये डेवलपर पे, मतलब जो रिसीवर है उस पे है कि आप इसको स्प्लिट करो, तो वो कुछ कैरेक्टर दे देता है, मतलब कि आप अगर हैश, हैश को भी इंक्लूड कर सकते हो, कॉमा सेपरेट, मतलब सेपरेटिंग कैरेक्टर हो सकता है, वाइट स्पेस है मतलब ये, ये भी एक सेपरेटिंग कैरेक्टर हो सकता है, जैसे स्पेस, स्पेस बार, मतलब ये भी एक सेपरेटिंग कैरेक्टर हो सकता है। तो जो सेपरेटिंग कैरेक्टर है ना उसी को हम डेलीमीटर बोलते हैं। ऑलराइट, आई थिंक ये काफ़ी टेक्निकल हो गया, मैं बस इस, इससे ज़्यादा अब नहीं बोल रहा हूँ, दैट्स इट। तो हमारा जो ये टॉपिक है डेलीमीटर टॉपिक, ये भी कंप्लीट हो गया। ऑलराइट, ये कंप्लीट हो गया। अब हमारा जो लास्ट बचता how to write data to CSV file, उसके बाद फिर हम स्ट्रैटेजी पे मूव करेंगे, राइट। बस ये लास्ट टॉपिक बचता है कि डेटा जो हम एनालिसिस कर लिए उसको हम डेटा फाइल राइट करवाना है, तो कैसे करवाएं, राइट। ये हमारा एग्जाम्पल नंबर सेवन पे है, एग्जाम्पल सेवन पे मैं इसको कैरी करता हूँ, ऑलराइट। लेकिन मैं आपसे लोग रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आप लोग मेरा चैनल पे कंटिन्यू कर रहे हो, राइट, मैं मेरा कंटेंट किसी भी वे से आपको हेल्प आउट कर पा रहा, बस कुछ प्रोसेस है वो आप कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, right, comment and share, right. Comment कुछ भी आप करो, राइट, कमेंट जरूरी नहीं है कि मुझे अभी समझ में नहीं आ रहा मैं कमेंट ना करूँ, कुछ कुछ लोग बस देख लेते कमेंट करने में थोड़ा सा उनको डाउट प्रोसेस होता है, तो आप वो कमेंट कर सकते हो, कुछ भी आपको अच्छा लगे, राइट, तो वो आप कमेंट करना है। अब जो हमारा नेक्स्ट series है, नेक्स्ट एग्जाम्पल है, उस पर हम राइट फंक्शंस के बारे में स्टडी करेंगे। राइट फंक्शन क्या होता है कि अब सपोज करो मेरे पास जो एक एनालिसिस है वो एक मैसेज के फॉर्म पे स्टोर्ड है और मैं उसको ना एक राइट करवाना चाहता हूँ किसी भी डेटा, किसी भी फाइल पे, राइट, किसी भी फाइल पे मैं राइट करवाना चाहता हूँ। तो जो बेसिक एग्जांपल होता है तो हम टेक्स्ट फाइल पे राइट करवाते हैं, एक सिंपल मैसेज रहेगा, मैसेज को हम प्रिंट करवाएंगे टेक्स्ट फाइल पे, तो उसके लिए एक फंक्शन डिजाइन करते हैं, राइट। और ये जो सारा एनालिसिस है, सारा स्टडी है, ये पांडास लाइब्रेरी के थ्रू करूंगा। एक और भी है, लेकिन मल्टीपल लाइब्रेरीज है, तो उस पर अगर जाओगे तो वो थोड़ा उसमें ज़्यादा कोडिंग करना पड़ेगा आपको। जो सिंपल से बना बनाया हमें जो फंक्शन मिल रहा है यूज कर लेते हैं। एक फंक्शन बना रहा हूँ, write message to text file, right. ये टेक्स्ट, सॉरी टेक्स्ट फाइल होता है ना, टेक्स्ट फाइल एक मैसेज मैं बना रहा हूँ, लाइक मैसेज Write data to file. ये एक मैसेज है जो मैं एक टेक्स्ट फाइल पे राइट करवाना चाहता हूँ, ठीक है। तो देखो जो पांडास का है ना, पांडास का जो लाइब्रेरी है वो टेबुलर फॉर्मेट पे वो मांगता है, मतलब टे, टेबल फॉर्म पे, ऐसे नहीं कि बस एम्बिगुअस दे दोगे तो वो प्रॉब्लम करेगा। हमें क्या करना है, एक डेटा, एक कॉलम का नेम, देन कॉलम का नेम, देन सारा मैसेज इस फॉर्मेट पे होना चाहिए, मतलब एक वर्टिकल मैनर पे सारा डेटा हमारा प्रिंट होना चाहिए। मतलब मैं एक रफली एग्जांपल दे रहा हूं कि आपको एक टेक्स्ट फाइल कैसे राइट करता है वो चीज समझ में आ जाए। तो हमें एक कॉलम चाहिए, राइट। तो कॉलम नेम मैं दे देता हूं आ मैसेज, राइट। इस मैसेज के अंदर हमारा सारा जो सिग्नल है, राइट, जो मैसेज हम राइट करवाना चाहते हैं, मैसेज के अंदर हम क्या राइट करवाना चाहते हैं तो वो सारा आ जाएगा, राइट, कॉलम नेम। अब देखो, अब हमें एक डेटा फ्रेम बनाना पड़ेगा जहां पर राइट करें। तो डेटा फ्रेम राइट, ये डेटा फ्रेम पे हम राइट करवाएंगे और इसमें ना हम पांडास का जो डेटा फ्रेम है, राइट, पांडास डेटा फ्रेम एक इनिशियलाइज कर देते हैं और हम एक एक्चुअल मैसेज जो राइट करवाना है, ये तो मैसेज हो गया ना, तो राइट मैसेज, इस पे क्या, ये जो मैसेज है ना, अब ये राइट होगा। अब आप समझना क्या हो रहा है कि ये हमारा जो फंक्शन है, अब हम डेटा फ्रेम को इनिशियलाइज कर रहे हैं, राइट तो एक्चुअल पर डेटा फ्रेम अंडरस्कोर राइट होने वाला है, ये राइट होगा, पर जो इसका जो प्रोसेस है, मतलब इसके पास डेटा आना भी तो चाहिए ना, मतलब समझ रहे हो ना आप। तो राइट जो मैसेज है, अब राइट मैसेज के पास हमें एक इसका एक टेबुलर फॉर्मेट बनाना पड़ेगा, राइट। तो कॉलम नेम मुझे देना पड़ेगा, फर्स्ट कॉलम नेम आएगा, कॉलम नेम, फिर colon, then message square bracket के अंदर आएगा, मैसेज जो है स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आ गया, मतलब डेटा फ्रेम के पास हमारे पास ये दो मैसेज आ गया, मैसेज फर्स्ट रो पे रहेगा, देन सेकेंड रो पे write data to file, right, इस फॉर्मेट पे। अब हम जो डेटा फ्रेम है, अब हम इसको प्रिंट करवाना चाहते हैं, राइट, लेट्स से हम इसको राइट करवाना चाहते हैं डेटा फाइल पे। पहले देख लेते हैं कि इसके पास है क्या। तो मैं सिंपली क्या करवा रहा हूँ, print data frame underscore write, ये सिंपली प्रिंट करवा रहा हूँ। देखो ये आ गया मैसेज, कॉलम नेम आ गया और राइट डेटा टू फाइल ये जीरो है, राइट, ये जीरो आ रहा है, मतलब इंडेक्स ये भी प्रिंट कर रहा है। लेट से एक और मैसेज मैं ले लेता हूं, message two, message two, I think ये गलत हो गया, मैसेज, मैसेज टू, इसमें मैं दे देता हूं learn Python for, learn Python for algorithmic trading, right. ये सेंटेंस, ये मैसेज को भी मैं साथ में प्रिंट करवाना चाहता हूँ। देखो कॉलम नेम हो गया, अब जो मैसेजेस है वर्टिकल मैनर पे आएगा, तो मैसेज के बाद मैं ये पास कर देता हूँ, राइट। जो भी मैसेज है, अब ये स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर सारा कॉमा सेपरेटेड के थ्रू ये जाएगा इनपुट, राइट। तो ये इस प्रोसेस पे हमारा एक डेटा फ्रेम पे डेटा आ जाएगा और मैं इसको राइट करवा रहा हूँ, ऑलराइट। देखो ये आ गया, जीरो इंडेक्स पे हमारा राइट डेटा टू फाइल है। आई थिंक इसको जूम कर दे रहा हूँ ताकि ये विजिबल हो जाए।
जीरो इंडेक्स पे राइट डेटा टू फाइल आ गया एंड जो वन इंडेक्स है learn Python for algorithmic trading, ये हमारा प्रिंट हो रहा है। अब हम ये जो डेटा है ना, हम इसको टेक्स्ट फाइल पर राइट करवाते हैं, राइट। सिंपल सा उसका मैसेज है, हम सारा पांडास के थ्रू करवा रहे हैं ना, तो डीएफ अंडरस्कोर राइट करोगे, इसमें टू सीएसवी बना बनाया फंक्शन है, मतलब खुद ने ज्यादा मेहनत नहीं करना, बना बनाया फंक्शन है, आप उसको यूज करोगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा डेटा फ्रेम पे, अब देखो कहाँ पे राइट करवाना, वो लोकेशन देना पड़ेगा। तो लोकेशन मैं सेम इस फोल्डर पे ही राइट करवा देता हूँ। तो ऊपर से जो लोकेशन आ रहा है ना, मैं यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस कर दे, इसको मैं कॉपी करके थोड़ा सा जहाँ पे चेंजेस है मैं वहां पर प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। लाइक फाइल पाथ है, like instead of file path मैं डेस्टिनेशन पाथ डालता हूँ, राइट। डेस्टिनेशन पाथ, जो भी फाइल का नाम है, लोकेशन एग्जैक्ट पाथ देना चाहिए, रिलेटिव पाथ हमें नहीं देना, राइट। डी है, यहां पर मैं अपना फाइल का नाम दे देता हूं और वर्जन और टाइप भी मैं मेंशन करूंगा, like data write dot T X T, मतलब टी एक्स टी फॉर्मेट में फाइल का नाम क्या है, data write dot T X T, एक फाइल एक्सटेंशन हो गया, राइट। अब हमें इसको प्रिंट करवाना है, तो डेटा फ्रेम पे ये आ गया, मैसेज इसके पास है। अब ये सी एस वी फंक्शन है, पाथ प्रोवाइड करोगे तो डेस्टिनेशन पाथ आ गया। अब मैं इसको रन करता हूं ना, तो हमारे पास एक इस फोल्डर पे आप देखोगे इस लोकेशन पे एक नया फाइल क्रिएट हो जाना चाहिए। ये प्रोग्राम रन हो रहा है एंड देखो ये हमारा फाइल बन चुका। अब इसका जो आउटपुट है आप इस फॉर्म पे देखो, मैसेज है जीरो पे राइट डेटा टू फाइल है, learn Python for algorithmic trading, ये प्रिंट हो रहा है। अब हम ना, अब हम इंडेक्स देना नहीं चाहते, मतलब ये जीरो और वन ये इंडेक्स है। हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो ये जो टू सी एस वी फंक्शन है इसमें इंडेक्स को कॉल करके और सेट कर देंगे फॉल्स, मतलब बाय डिफॉल्ट ये ट्रू है, हम फॉल्स कर देंगे ताकि ये इंडेक्स है हमारा प्रिंट ना हो, राइट। तो अब हम क्या करते हैं, इसको क्लोज कर देते हैं। देखो अब मैं इसको दोबारा रन करता हूँ, हाँ ये आ गया। अब देखो इसमें अब इंडेक्स नहीं है, मैसेज कॉलम नेम आ गया, कॉलम नेम और दो मैसेजेस था, राइट डेटा टू फाइल और learn Python for algorithmic trading, ये प्रिंट हो गया। लेट्स से मैं एक और मैसेज प्रिंट करवाना चाहता हूँ, लाइक मैसेज थ्री रहेगा ये, इस पर मैं बोल रहा हूँ like comment and subscribe, right. ये मैसेज है जो मैं प्रिंट करवाना चाहता हूँ। तो मैसेज थ्री है, तो मैसेज थ्री क्या कॉलम के नीचे होगा, मैसेज टू के बाद होगा, तो मैं यहां पर प्लेस करके और सेम फंक्शन को कॉल कर रहा हूं और ये पुराने वाले को मैं डिलीट कर देता हूं।
देखो एक नया फाइल बन के आ गया और जो प्रिंट हो रहा है इसमें टेक्स्ट एक्चुअल जो डेटा है वो हमारा आ गया, लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब, ये प्रिंट हो रहा है, राइट। ये चीज आप लोग समझ रहे हो। हमारा एग्जाम्पल नंबर सेवन है, ये कंप्लीट हो गया। अब हम एग्जाम्पल नंबर एट पे आते हैं, जहां पे एनएसई भाव कॉपी डेटा को सिंपली हम राइट करेंगे, मैं रीड कर रहे हैं और राइट करवाएंगे अपने नाम के हिसाब से, राइट। अभी तक हम क्या कर रहे थे, हम भाव कॉपी प्राइस को रीड कर रहे हैं, भाव कॉपी जो सीएसवी फाइल फॉर्मेट पे उसको रीड कर रहे हैं। अब हम क्या कर रहे हैं, हम रीड कर रहे हैं और सिंपली उसको राइट करवाएंगे एक नया फाइल नेम के साथ। जो फाइल का नेम है उसको मैं चेंज कर दूंगा, राइट। तो हमारा जो एग्जाम्पल नंबर फोर है, राइट, फोर या फाइव I don't know, उसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, उसमें मॉडिफिकेशन कर लेता हूँ, राइट। देखो ये हमारा एग्जाम्पल नंबर फोर है, तो मैं इस पर मॉडिफिकेशन कर देता हूँ। एग्जाम्पल ये आ गया हमारा example number eight, write NSE भाव कॉपी टू फाइल, ये आ गया। अब देखो ये स्टेटमेंट है, मुझे ये रिक्वायरमेंट है नहीं, मुझे ये भी रिक्वायर्ड नहीं है, मतलब मैं एज इट इज जो डेटा फ्रेम आ रहा है अब सिंपली राइट करवाएंगे उसी फाइल पे, मतलब उसी सेम लोकेशन पे, पर फाइल का नेम टोटली डिफरेंट होगा, राइट। तो डेटा फ्रेम ये हमारा है, इसका जो राइट ऑपरेशन है वो क्या करता है, टू अंडरस्कोर सी एस वी, मतलब ये कन्वर्ट कर देता है डेटा फ्रेम को सीएसवी फाइल पे। मतलब बेसिकली क्या हो रहा है, जो भी आइटम या मैसेजेस डेटा फ्रेम पे है वो राइट कर देगा किसी फाइल पे, मतलब फिजिकली स्टोर्ड हो जाता है। अब देखो जो राइट करेगा ये टू अंडरस्कोर सी एस वी, ये फंक्शन रिस्पॉन्सिबल है, जो भी मैसेजेस डेटा फ्रेम के अंदर है वो राइट करेगा इस पे, राइट। अब हमें क्या चाहिए, डेस्टिनेशन पाथ चाहिए। एक वेरिएबल बना लेता हूं डेस्टिनेशन पाथ, इस पे मुझे एक्चुअल पाथ देना है, तो मैं सेम ऊपर वाले को कॉपी कर लेता हूं। यहां पर जो फाइल का नेम है ना, ये फाइल का नेम है, मैं इसको चेंज कर देता हूं माई फिल्टर्ड भाव कॉपी, राइट, और सीएसवी फॉर्मेट पर मैं सेव कर दूंगा, राइट। ये एग्जाम्पल नंबर एट है और इसको मैं कॉल करता हूं, राइट, और सेम फोल्डर पे ही ये नया फाइल बन जाएगा। देखो यहाँ पर ऑलरेडी तीन है, अगर मैं इसको रन करता हूं ना तो एक नया फाइल ये बना देना चाहिए। ये प्रॉब्लम इसलिए आ रहा है क्योंकि हम राइट करवाना चाहते हैं ना, ये सेम नाम है तो इसलिए प्रॉब्लम कर रहा था। Write stock O H L C, right, ये फंक्शन है, मैं, मैं इसको कॉल कर रहा हूँ। देखो राइट ये एग्जाम्पल नंबर एट कॉल हो गया और हमारे पास एक नया फाइल बन के आ गया होगा। नहीं हुआ, ओ सॉरी सॉरी, मैं तो बस फंक्शन बनाया हूं ना, अभी तो एक्चुअल पाथ मैं दिया नहीं हूं, तो जो एक्चुअल पाथ मुझे देना पड़ेगा डेस्टिनेशन पाथ, इंडेक्स अगर सेट नहीं करना चाहते हो तो इंडेक्स इक्वल्स टू फॉल्स।
अब देखो मैं इसको रन करता हूँ एंड सेम वे पे कि यहाँ पर फाइल बन जाना चाहिए। एक फाइल बन गया माई फिल्टर्ड भाव कॉपी। अगर मैं इसको ओपन करूँ तो सारा जो डेटा फ्रेम पे डेटा था सारा वो प्रेजेंट हो गया, राइट, सारा वो प्रेजेंट हो गया। अब इसमें देखो ना, हम कुछ अपने फिल्टर्ड करना चाहते हैं, मतलब भाव कॉपी रीड किए, अब हम टीबी वाले देखो जो हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल नंबर नाइन, ये काफी इंपॉर्टेंट है, राइट, ये काफी इंपॉर्टेंट है। अभी तक जितना भी आप कर रहे थे ना सारा बीबी फॉर्मूला था। एग्जाम्पल नंबर नाइन काफी ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि इसमें ना हम डेटा फ्रेम पे हम वेयर क्लॉज यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? वेयर क्लॉज। अभी ये वेयर क्लॉज क्या होता है, सपोज करो मेरे पास एक सेट है और सेट पे क्या है, मल्टी नंबर है, right, A B C D E, और ये सेट में से मैं सिर्फ वो सेट को लेना चाहता हूं जिसका एलिमेंट बी से मैच होता है, राइट, बी से मैच होता है। जो भी बी से मैच होगा ना वो मेरे पास एज अ आउटपुट आएगा, और जो मैच नहीं करता है वो नहीं आएगा। ये वेयर क्लॉज, वेयर क्लॉज क्या होता है, सर्चिंग के लिए, मतलब सर्चिंग के लिए हम यूज करते हैं, राइट। तो डेटा फ्रेम ना, डेटा फ्रेम का जो है, जो पांडास है बाय डिफॉल्ट ये हमें सर्चिंग ऑपरेशंस ये प्रोवाइड करवाता है with the help of where function, right. ये हमें वेयर का एडवांटेज मिल जाता है। तो हमारा जो नेक्स्ट एग्जांपल क्या, हम एनएसई भाव कॉपी को रीड करेंगे। इसमें क्या था, इक्विटी नाम का जो सिर्फ स्टॉक है ना उसी को हम बस कंसिडर करके ये राइट करवाएंगे एक सिंपल सा सीएसवी फाइल पे। ये हमारा एग्जाम्पल नंबर नाइन है। इसका जो अप्रोच होना चाहिए ना, देखो हम क्या कर रहे हैं, हमारा जो सीएसवी फाइल है उसको हम रीड करते हैं, रीड करके डेटा फ्रेम पे लाते हैं। डेटा फ्रेम पे सारा होता है, मतलब इक्विटी इक्वल टू इक्विटी का भी होता है, टीबी का होता है, बीई का होता है, लाइक मल्टीपल सीरीज है। सिर्फ हम मैं ईक्यू को कंसिडर कर रहा हूं, तो यहां पर मुझे फिल्टर करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? Filter. Filter in the sense यहां पर सर्चिंग करेंगे। सर्चिंग किसके, किस फंक्शंस के थ्रू करेंगे? वेयर फंक्शंस के थ्रू, राइट। डेटा फ्रेम का जो इनबिल्ट फंक्शन है वेयर, उसके थ्रू ये एक्सेस करेंगे, राइट। देखो ये स्टोरी है, एग्जांपल नंबर नाइन पे हम सारा इंप्लीमेंटेशंस देखते हैं। देखो एक नया फंक्शन बना लेते हैं, df filter data frame and write to CSV, right. इसको आप डेली, मतलब जितना अगर आप trading पे like end of the day, end of the day अगर भाव कॉपी डेटा को रिट्रीव करना चाहते हो, देखना चाहते हो, तो ये आपका फॉर्मूला आप इसको डेली बेसिस पर रन करके स्टॉक एनालिसिस कर सकते हो, राइट। देखो हमें क्या चाहिए होगा, हमें डेटा फ्रेम रीड करना होगा ना, तो मैं ऊपर से सारा प्रोसेस जो किया हुआ है मैं उसको कॉपी कर लेता हूं। Like example number nine, where clause and write data to CSV, right. I think ये फॉन्ट आप लोग को विजिबल नहीं है, मैं इसको जूम कर देता हूं।
एग्जाम्पल नंबर नाइन, राइट, ये हो गया, ये हमारा रीड करके डेटा ये आ गया। अब हमें क्या करना है ना, देखो मैं अब इसको प्रिंट करवाता हूँ। लेट्स से मैं इसको कॉल कर रहा हूँ, ये फंक्शन को अभी कॉल कर रहा हूँ, मतलब स्टेप बाय स्टेप कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, डिजाइनिंग कैसा होता है, सारा वो चीज सीख लेते हैं इस एग्जाम्पल से। देखो ये, ये फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, लेट्स से मैं यहाँ पे प्रिंट करवा रहा हूँ, जो भी डेटा फाइल के अंदर, डेटा फ्रेम के अंदर जो भी डेटा है ना, मैं इसको सिंपली प्रिंट करवा रहा हूँ ताकि डेटा देखना चाहता हूँ कि आ रहा है कि नहीं। देखो हमारे पास डेटा आ रहा है, डेटा आ रहा है, बस series equal to EQ है, मतलब हमें फिल्टर करना पड़ेगा, राइट। अब हमें क्या है, सिर्फ series इक्वल टू, अब हमें क्या है ना, डेटा फ्रेम पे हमारा सारा डेटा तो आ चुका है, अब हमें क्या करना, फिल्टर करना, मतलब हम series इक्वल टू टीबी वाले को कंसिडर नहीं कर रहे हैं, सिर्फ उसको कंसिडर करेंगे जो EQ से बिलोंग है, जो EQ से बिलोंग है। तो हमें एक फिल्टर का जो फंक्शन है वो बनाना पड़ेगा, राइट। तो फिल्टर स्टार्ट करते हैं। देखो हमें ना एक मास्किंग करना पड़ेगा, सिंपल से एक फिल्टर है, फिल्टर इक्वल टू, फिल्टर का नाम है फिल्टर, राइट, एक वेरिएबल है जहां पे मैं फिल्टर कंडीशन इंप्लीमेंट करूंगा, राइट। तो डेटा फ्रेम है, मतलब इस सोर्स पे, मतलब जहां पे डेटा फ्रेम पे कौन सा कॉलम पे आप अप्रोच करना चाहते हो, कौन सा कॉलम पे, मेरा जो कॉलम है series कॉलम पे, राइट। तो मैं series जो वेरिएबल है मैं उसको as a input like square bracket के अंदर ये कॉलम का एड्रेस दे दूंगा, राइट। इस कॉलम पे अगर इक्वल्स टू EQ है, मतलब सिंपल जो if else condition implement करते हैं, फिल्टर कंडीशन ये है, मतलब इस डेटा फ्रेम पे series कॉलम पे अगर series कॉलम जहां पर भी इक्वल है तो एक ये फिल्टर कंडीशन बन गया। फिल्टर कंडीशन जो ये है, फिल्टर कंडीशन क्या बोल रहा है कि जो डेटा फ्रेम पे किस पर्टिकुलर कॉलम पे आप काम करना चाहते हो और क्या आइटम उसमें देखना चाहते हो, राइट, इक्वल्स टू करके अगर ये है, बस इस वाले पे फोकस करो, इससे एग्जीक्यूशन कैसा होगा। इस डेटा फ्रेम पे series नाम का कॉलम पे EQ symbol है तो उसको वो कंसिडर करेगा, अगर कोई और इसकी जगह होगा उसको कंसिडर नहीं करेगा, राइट। तो ये हमारा फिल्टर प्रोसेस है। अब हम क्या करते हैं, अब इस प्रोसेस पे हम बाय डिफॉल्ट वेयर फंक्शन जो इसका बना बनाया है एनालिसिस पे वो यूज करते हैं, राइट, वेयर क्लॉज, और इस पे जो फिल्टर है ना ये आप पास करोगे, फिल्टर आप पास करोगे। इसके साथ एक पैरामीटर और है in place, in place equal to true करोगे आप, right, in place equal to true करोगे। एंड लेट से अब मैं इसको प्रिंट करवाता हूं, ठीक है। अब मैं इसको प्रिंट करता हूं, अब हमारा ये प्रिंट का प्रोसेस है, तो देखना क्या हो रहा है। देखो अब स्टार्टिंग से देखोगे ना, लास्ट में तो पहले एन एन वैल्यू तो, तो आ ही रहा था, अब क्या है कि साथ में जहां पर series equal to E Q है बस उसको शो कर रहा है, बाकी को ये टोटली डिस्कार्ड कर रहा है, मतलब सारा नन वैल्यू पे ये प्रिंट कर रहा है।
समझ रहे हो ना डिफरेंस? जहां पे मैं सर्चिंग किया तो सर्चिंग पे जहां जहां पर EQ है वो चीज विजिबल है, उसका वैल्यू मुझे दिख रहा है। जहां पर EQ belong नहीं करता है उसको by default N N value से डिनोट कर रहा है, राइट। ये हो गया हमारा सर्चिंग, लेकिन अभी भी ये फिल्टर्ड नहीं हुआ, राइट, कि हमें एन एन वैल्यू देखना ही नहीं है, राइट। तो अब हम क्या करेंगे ना, रिमूव करना पड़ेगा, remove N A N value, right, ये वैल्यू को रिमूव करना। तो उसके लिए क्या है, इस जो अपडेटेड डेटा फ्रेम है इस पे एक फंक्शन है drop N A, drop N A, right. अगर ये फंक्शन को कॉल करते हो, अगर ये फंक्शन को आप कॉल करोगे तो क्या होगा, एन एन वैल्यू रिमूव कर देगा, एन ए एन वैल्यू को रिमूव कर देगा। और लेट्स से इसका जो आउटपुट है डेटा फ्रेम न्यू जो बनेगा मेरे पास, लाइक इंस्टेड अब मैं इसको प्रिंट करवा रहा हूं, देखिए ड्रॉप करने के बाद एक नया डेटा फ्रेम मेरे पास आ जाएगा, राइट। तो देखो यहां पर क्या होना, सारा ये मतलब डेटा फ्रेम पे सिर्फ कॉलम नेम है पर इसका वैल्यू नहीं है। क्यों? हर जो रो है वहां पर एन एन वैल्यू जहां जहां मिलेगा वो रो को वो हटा देगा, मतलब डिलीट कर देगा, वो शो नहीं करेगा। अब हमें क्या करना है, एन एन वैल्यू किसी एक पर्टिकुलर कॉलम पे अप्लाई करना है, किसी एक पर्टिकुलर कॉलम पे। वो कॉलम को मैं कंसिडर कर लेता हूं series कॉलम पे, राइट। सबसेट, तो कॉलम जब भी दोगे सबसेट का पार्ट होता है, and subset equals to series, right, sorry, इस फॉर्मेट पे लेट्स इसको प्रिंट करवा रहा हूं। अब देखो, अब जो प्रिंटिंग का है, मतलब देखो एन एन वैल्यू पहले वाले में क्यों नहीं आ रहा था कि इस हर रो में ना एन एन वैल्यू है, जिसके चलते हर रो को वो डिलीट कर दे रहा था। अब क्या है, जो सबसेट है नन वैल्यू हमें जो रिमूव करना है वो एक कॉलम पे, मतलब ये मास्टर कॉलम कौन सा है, series है। series कॉलम पे जहां जहां पर एन एन वैल्यू है उसको रिमूव करेगा और जहां पर नहीं है उसको नहीं करेगा। तो इससे क्या होगा, हमारा सिर्फ EQ का जो series है वो सिर्फ प्रेजेंट रहेगा, राइट। अब देखो ये हमारे पास ये नया डेटा फ्रेम आ गया। अब हम इसको राइट करवाना चाहते हैं किसी एक फाइल पे, right, write this to file, ये फाइल है। तो हमें क्या चाहिए, एक डेस्टिनेशन पाथ चाहिए होगा ना, पाथ, let's see, इसको मैं कॉपी कर लेता हूं ताकि क्या होगा लास्ट में बस चेंज कर देंगे। अब फाइल का नाम क्या है ना, लाइक एन एस सी 29 दिसंबर 2023 भाव है, मैं इसको अपडेटेड नेम से, राइट, ये हमारे हिसाब से फिल्टर्ड हो गया, अपडेटेड। एंड लेट से अब मुझे इसको राइट करवाना है, ये डेटा फ्रेम न्यू है, इसको मैं राइट करवाऊंगा। तो लोकेशन एक बार दिखा देता हूं। देखो इस लोकेशन पे अभी हमारे पास कुछ नहीं है, मतलब चार ही फाइल है, एक नया फाइल बनेगा D F new dot write करवाने के लिए कौन सा फंक्शन कॉल करते हैं, to underscore C S V, score C S V, and हम पाथ प्रोवाइड करेंगे, हमारा डेस्टिनेशन पाथ ये है, इसको प्रोवाइड कर दोगे तो ये राइट कर देगा, राइट। हमें इंडेक्स चाहिए नहीं चाहिए, index is equal to false.
राइट। अब मैं इसको रन करूंगा ना तो यहाँ पर एक नया फाइल बन जाना चाहिए, उसका नाम होगा C M twenty nine December two thousand twenty three wow underscore updated, मतलब हमारा फाइल इस नाम से बनना चाहिए, राइट। तो मैं इसको रन करता हूँ, देखो हमारा ये फाइल आ गया। अब मैं इसको ओपन करता हूँ, राइट। ये हमारा काफी क्लीन है, क्लीन स्ट्रक्चर पे क्यू सेगमेंट से सारा बिलोंग करता वो सारे स्टॉक्स आ गए, जैसे एवीजी आ गया, इस पे आप सर्च करोगे टाटा मोटर्स भी आ जाएगा, आपका वेल आ गया, बायो, बायोकॉन है, लाइक आप इसको देख सकते हो, लाइक आप एनालिसिस पे इसको यूज कर सकते हो, राइट। डेली बेसिस पे अगर हमें स्टॉक्स का प्राइस अगर देखना है किसी का, बीएसई आ गया, देखो बीएसई आ गया, ब्रिटानिया आ गया हमारा, मतलब जितने भी ईक्यू सेगमेंट से सारा जो स्टॉक्स बिलोंग करते हैं ना, सारा हमारा इस पे आ गया, राइट। इस सीरीज का सबसे एडवांस एग्जाम्पल है, राइट। अब हम क्या करते हैं, हम नेक्स्ट एग्जाम्पल मूव करते हैं जहां पर सेम डेटा को रीड करके, ताकि हमें रीड करने तो आ गया, देखो एक छोटा सा समरी दे देते हैं, हमारे पास रीड करने आ गया, रीड करने तो आ ही गया, राइट करने भी आ गया। हमारा एनालिसिस कैसे होता है, मतलब एनालिसिस डेटा फ्रेम पे अगर फिल्टर अप्रोच करना है तो वो, वो कैसे होता है, वेयर क्लॉज से होता है, वो चीज़ भी हम सीख चुके हैं, राइट। तो बेसिक बेसिक क्या है कि हमारा सारा हो चुका, बस लास्ट जो टॉपिक बचता है हमारा dot operator, right. Dot operator, इसके बाद हम डायरेक्टली स्ट्रैटेजी कैसे बनाते हैं, राइट, उस पर हम डायरेक्टली मूव कर जाते हैं। ऑलराइट, देखो ये जो डॉट ऑपरेटर है ना, डॉट ऑपरेटर क्या होता है, मैं सिंपल से एक रफली फ्री स्टाइल पे मैं आप लोग को ये चीज समझा देता हूँ। डॉट ऑपरेटर क्या होता है, सपोज ये मेरा एक बाउंड्री है, इसमें से इस बाउंड्री का नाम ए है, लाइक क्लास वन है ये, एक क्लास टू है, क्लास टू, इसमें मल्टीपल एक से ज्यादा स्टूडेंट है। लेट से एक स्टूडेंट का नाम राम है, एक का नाम श्याम है, राइट, एक का नाम मैं कंसिडर कर लेता हूं अंजनी, राइट। क्लास टू पे एक राम है और मल्टीपल स्टूडेंट हमें कंसिडर करना, ऐसा नहीं राम श्याम अंजनी हो, यहां पर Krishna and let say one is Saurabh, right, Saurabh. अब देखो अगर हम क्लास वन में से, क्लास वन में से अगर एक स्टूडेंट को कॉल करना है, कॉल करना तो राम को कॉल करना है, राइट। तो राम इसमें भी है, इसमें भी है, मतलब राम अगर इसमें कॉल करोगे और इसमें कॉल करोगे तो ये कंफ्यूज हो जाएगा। अगर श्याम कॉल करोगे, श्याम यूनिक नेम है दोनों में से, तो श्याम इसमें से ही आएगा, मतलब हंड्रेड परसेंट चांसेस है ये क्लास वन में से ही आएगा, क्लास वन में से ही आएगा। अगर मैं सौरभ को कॉल करता हूं तो सौरभ जो आएगा ये क्लास टू से ही आएगा, राइट। लेकिन राम वाले केस में देखोगे तो ये तो कंफ्यूज हो गया, कंफ्यूज हो गया। तो अब हम अगर इसको प्रॉपर अगर कॉल करना है कि कौन से क्लास वाले राम को ही कॉल करना है, तो उसके लिए क्या है, हमें डिस्टिंग्विश करना पड़ेगा, मतलब थोड़ा सा ऐसा फंक्शंस को क्लियर करना पड़ेगा कि कौन सा राम को कॉल करना चाहते हो, राइट। तो हमें सपोज करो क्लास वन वाले राम को कॉल करना है, तो क्लास वन then Ram, right. पहले क्लास वन पे जाओ, देन राम को आप कॉल करोगे। अगर सपोज करो क्लास टू वाले राम को कॉल करना चाहते हो तो क्लास टू पे आप जाओगे, देन राम फंक्शन, राम को कॉल करोगे, राइट। तो देखो आर्किटेक्चर समझ रहे हो, मतलब हमारे पास कोई बना बनाया फंक्शन होगा, फंक्शंस पे एक, एक सपोज करो एक क्लास है, राइट, एक ऑब्जेक्ट एंटिटी है, इस पे मल्टीपल फंक्शंस है, जैसे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन, ये सारा फंक्शन है। अगर मुझे ये फंक्शन को कॉल करना तो मैं डायरेक्टली ऐसे नहीं जा सकता, इस जो एंटिटी है पूरा बाउंड्री है उसका नाम देना, देना होगा, उसके बाद मैं इस पे कॉल जा सकता हूँ। मतलब पहले मुझे उस बाउंड्री तक पहुंचना होगा, देन उसके बाद उसके अंदर जो भी फंक्शन है उसको एक्सेस करना है, राइट। तो जो भी, अब देखो अब डॉट ऑपरेटर कैसा होता है ना, जैसे सपोज करो अभी तक हम जितना भी पढ़े ना इंडिविजुअल, जैसे लिस्ट का कुछ प्रॉपर्टी है, लिस्ट फंक्शंस का हम अपेंड पढ़ते हैं, राइट, अपेंड पढ़ते हैं, इन अपेंड होता है। तो ये जो डॉट ऑपरेटर क्या कर रहा है कि आप लिस्ट में लिस्ट क्लास पे जा रहे हो, जहां पर भी अपेंड नाम का है ना, आप इसको कॉल कर रहे हो। तो जो ये प्रोसेस है लिस्ट से आप क्या ये बाउंड्री पे तो पहुंच गए, पर जो अपेंड फंक्शन है मतलब इनसाइड द फंक्शन जा रहे हो तो उस पे डॉट ऑपरेटर यूज होता है। ऑलराइट, जैसे मैं रियल लाइफ एग्जांपल देता हूं, जैसे इस वाले पे देखो data frame D F underscore data O H L C drop N है, मतलब इस डेटा फ्रेम पे कहीं ना कहीं एक ड्रॉप एन ए फंक्शन बना होगा, ड्रॉप एन ए फंक्शन बना होगा, तो उसको कॉल करने के लिए हम डायरेक्टली कॉल नहीं कर दिए, डॉट ऑपरेटर के साथ कॉल किए। मतलब कि कोई क्लास है, मतलब कोई एंटिटी है, अगर उसके अंदर कोई फंक्शन को आप कॉल करते हो तो फंक्शन जो कॉल होगा ना, जो भी एंटिटी का नाम है, एंटिटी का नेम है, dot operator then function, right. तो इस वे से हम सारा कॉलिंग करते हैं। तो डॉट ऑपरेटर देखो आप लोग जानते हो ये चीज, मतलब मैं थाउजेंड टाइम ये बता चुका हूं, बस फॉर्मल डॉक्यूमेंटेशन हमारा बना रहे, मैं रिपीट कर देता हूं। देखो डॉट ऑपरेटर क्या है, जैसे हम फाइल को राइट करवा रहे हैं तो to underscore C S B, ये भी तो एक फंक्शन है ना, मतलब डेटा फ्रेम का, data frame as entity लो, एंटिटी के अंदर एक फंक्शन है, उस फंक्शन को कॉल कर रहे हो तो डायरेक्टली तो हम कॉल नहीं कर रहे हैं ना, हम डॉट ऑपरेटर के साथ जा रहे हैं। पहले डॉट एंटिटी का name, then dot, then function का नेम, राइट। तो इस वजह से सारा हम कॉल कर रहे हैं। और कुछ भी एग्जांपल दिखा देता हूं, जैसे रीड कर रहे हो फाइल को, पांडास हमारा एक एंटिटी है और उसके अंदर एक जो बना बनाया फंक्शन है रीड अंडरस्कोर सीएसबी, उसको आप कॉल कर रहे हो। तो कैसे कॉल कर रहे हो, डॉट ऑपरेटर के साथ कॉल कर रहे हो, राइट। डॉट ऑपरेटर इंपॉर्टेंट है, मतलब किसी एंटिटी के अंदर अगर हम कोई फंक्शंस को एक्सेस करना चाहते हैं, यूज करना चाहते हैं, तो हम डॉट ऑपरेटर के साथ यूज कर सकते हैं। डॉट ऑपरेटर हमारा एक पाथवे बना देता है, एक क्या है, पाथवे बना देता है कि आप उसको यूज कर सकते हो, राइट। तो देख लो मल्टीपल इस फाइल पे जितना हमारा सीरीज हो गया ना, डॉट ऑपरेटर मैं स्टार्टिंग से ही बताता आ रहा हूँ, यूज करते आ रहा हूँ, पर एक जो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन है आज मैं उसको डिस्कस कर दिया, राइट। हमारा एग्जाम्पल नाइन तक कंप्लीट हो गया। अब जो एग्जाम्पल नंबर टेन है ना, हम डायरेक्टली इस पे क्या करेंगे, हम कुछ बाय और सेल सिग्नल बनाएंगे। बाय और सेल सिग्नल बनाएंगे। जो पहला जो लॉजिक है हम बाई कंडीशंस का है। बाई कंडीशंस कैसा करेंगे, अगर कोई जिसका जो वो स्टॉक लेके आओ, वो स्टॉक लेके आओ जिसका ओपन प्राइस, ओपन प्राइस अगर लो के इक्वल है, मतलब ओपन प्राइस अगर लो के इक्वल है तो हम उस स्टॉक को बाई करेंगे। सिंपल से ये हमारा स्ट्रैटेजी है। अगर वो स्टॉक लेके आओ जिसका ओपन इक्वल्स टू लो है तो आप उस स्टॉक को बाई करोगे। तो कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, हमारे पास डेटा क्या है, सीएसवी एनएससी भाव कॉपी का है, तो डेटा फ्रेम पे हमारे पास तो ही है। अब हम इसमें क्या करेंगे, सर्चिंग कर देंगे। सर्चिंग करेंगे या तो वन बाय वन करो, जैसे फॉर लूप पे करना चाहते हो उसके थ्रू करो, या आप वेयर क्लॉज से यूज करो। ये काफी टेक्निकल हो जाता है, तो मैं सिंपल सा ही एग्जांपल लूंगा जो फॉर लूप से कैसे अचीव होता है ये, ये स्ट्रैटेजी बिल्डअप करना, वो सारा देख लेते हैं, राइट। देखो जो ये लास्ट एग्जाम्पल है हमारा, इसमें हम टोटली फंक्शंस को यूज करेंगे। मोस्टली फंक्शंस के सारा ये इंप्लीमेंटेशन होगा। ये जो एनालिसिस है, एक फंक्शन का नाम देता हूं, let's say start trading, right. Start trading एक फंक्शन है, ऑलराइट। ये फंक्शन रिस्पॉन्सिबल है, सारा एनालिसिस और स्टॉक बाय करेगा, राइट। तो मैं इस पे एक सिंपल सा कमांड देता हूं, प्रिंट trading स्टार्टेड, राइट। ये हमारा जब भी ये फंक्शन कॉल होगा सबसे पहले क्या स्टेटमेंट प्रिंट करेगा, स्टार्ट trading, राइट। अब देखो हमारे पास ये तो हो गया ना, अब हमें क्या चाहिए, हमें डेटा चाहिए, मतलब फीड चाहिए। तो फीड को एज फीड एक्चुअल चाहिए मुझे, राइट। तो डी एफ हम क्या करते हैं, भाव कॉपी का जो डेटा है ना उसको ही फीड कंसिडर कर लेते हैं। रीड फीड एज भाव कॉपी, राइट। ये हम इसको रीड कर रहे हैं। अब हमारा, हमें पता है कि भाव कॉपी को किस तरह रीड किया जाता है, तो हम डायरेक्टली उसको यूज कर लेते हैं, राइट। तो हमारा जो प्रोसेस है रीडिंग का, हम इसको कॉल कर लेते हैं। ये हमारा क्या हो जाएगा, रीड होके हमारा एक डेटा फ्रेम पे स्टोर हो जाएगा, राइट। तो एग्जाम्पल नंबर टेन है हमारा, right, buy stocks, right. Example number ten पे हम बाय स्टॉक एक फंक्शन है उसको मैं कॉल करूंगा, राइट। ये रीड हो जाएगा data frame underscore data O H L C, इस पे सारा डेटा स्टोर्ड है। अब हमारे पास डेटा आ गया, अब हम क्या करेंगे, बाय करेंगे, राइट। हम क्या कर रहे हैं, बाय कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, बाय स्टॉक करना है, तो हम उसके लिए फिल्टर करना पड़ेगा, राइट। हम क्या कर लेते हैं, बेसिक्स है, वेयर क्लॉज पे जंप नहीं करते हैं, हम डायरेक्टली फॉर लूप यूज कर लेते हैं। फॉर इंडेक्स है कि ये मुझे देगा रो इन अब हमारे पास ये आ रहा है। अब हमें ओपन प्राइस चाहिए होगा, ओपन इस रो में से लेट से ओपन हाई प्राइस भी मुझे चाहिए होगा ना, तो मैं वन बाय वन सारा इसको रीड कर लेता हूं। I think ये ऊपर बना हुआ तो मैं क्यों टाइम वेस्ट करूँ, एज it is copy कर लेता हूँ जस्ट टू सेव टाइम। ये आ गया open high low close, open high low close, right. अब देखो ये रो है ना, ओपन हाई लो क्लोज आ गया मेरे पास। अब देखो जो बाई कंडीशन है, सबसे पहला जो कंडीशन वन है जहां पर मैं बाई करूंगा, कंडीशन वन जहां पर मैं बाई करूंगा उसका कंडीशन क्या होना चाहिए, इफ, इफ मतलब कंडीशन है, हम इफ ब्लॉक को यूज करेंगे, if open equals to equals to low है तो क्या करोगे आप, बाई करोगे, लाइक प्रिंट बाय स्टॉक, जो भी स्टॉक का नेम है, राइट। स्टॉक का नेम कहां से मुझे मिल जाएगा, रो डॉट सिंबल मुझे ये स्टॉक का दे देगा। लेट से स्टॉक का नेम है, स्टॉक नेम एक नया वेरिएबल बना लेता हूं, रो और सिंबल मुझे ये दे देगा, right. S Y, sorry sorry sorry, stock name मुझे ये प्रोवाइड कर देगा, ऑलराइट, स्टॉक नेम मुझे ये दे देगा। एंड लेट से हम स्टॉक नेम बाय कर रहे हैं, सिंपल सा ये स्टेटमेंट है, लेकिन ये जो रीड सीएसवी है ना, ये हम इंडिविजुअली कॉल ना करें, हम स्टार्ट trading के अंडर ये फंक्शन है तो हम अब ये कॉल करेगा, मतलब एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन आ गया, मतलब आप कॉल करोगे स्टार्ट trading को, स्टार्ट trading ये पहला स्टेटमेंट प्रिंट करेगा, फिर इसके बाद कंट्रोल आएगा, तो मतलब अब उसके बाद ये स्टार्ट हो जाएगा, राइट। अब हम क्या करते हैं, इसको स्टार्ट trading फंक्शन है जो हम कॉल कर लेते हैं, देखो क्या आता है। मतलब ऐसे तो मल्टीपल स्टॉक्स है, जैसे open is equal to low price पे ना काफी मैच हो जा रहा है, तो हम क्या करते हैं, एक और फिल्टर यूज करते हैं, series नेम एंड, मैं बताया था ना एंड और और यूज कर सकते हो, series name equals to, I think ये चीज सही है, series equals to equals to E Q belong करता है तो हम वो स्टॉक को बाय करेंगे।
देखो मेरे पास आ गया ना R B L, L I N C, L I Q. अगर मैं इसको चार्ट पर अगर दिखाना चाहता हूँ, एक मिनट बस मैं ना चार्ट एक बार खोल करके आपको दिखाता हूँ कि यार क्या ये एनालिसिस सही दे रहा है। देखो हम जो बाय कर रहे हैं, एक बार ना चार्ट पर मैं बता दूंगा ये बाय कंडीशन कैसे कर रहे हैं, राइट। ये स्टडी पर्पज पे देखो हमारा जो कंडीशन है ना, कंडीशन क्या है, ओपन हाई लो क्लोज पे हम बाय कर रहे हैं और जो डेटा एनएसई भाव कॉपी का है वो ट्वेंटी नाइन्थ का है। लेट से ट्वेंटी नाइन्थ हमारा ये आ जाएगा। सबसे लास्ट कैंडल पे आप फोकस करो, इस वाले कैंडल पे आप फोकस करो, राइट। तो इस वाले कैंडल पे फोकस करोगे तो इसका open price equal to low price है, open price equals to low price है, तो ये डायरेक्टली ऊपर मतलब एक ग्रीन कैंडल ब्लू कैंडल मुझे ये बनाया, राइट, ये ब्लू कैंडल मुझे बनाया। तो ये कंडीशंस हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं Python पे, राइट। तो हम हमारा डेटा सोर्स क्या है, एनएसई भाव कॉपी। तो हमें क्या करना है ना, ओपन इक्वल्स टू अगर लो है, मतलब ओपन इक्वल्स टू लो है तो वो स्टॉक लेके आओ जो कि एक पॉजिटिव ग्रीन कैंडल बना रहा है, राइट। मतलब कैंडल ग्रीन कैंडल पॉजिटिव ही होगा, बस एक ग्रीन कैंडल मुझे बना के, तो ये स्ट्रैटेजी है सिंपल, राइट। तो देखो इसके लिए हम क्या, हम ऑलरेडी कोड कर चुके हैं और इसको रन करोगे ना तो मेरे पास मल्टीपल stocks आ रहे हैं। मैं सबको एक बार दिखाता हूँ, लाइक कुछ ऐसा जो यूजुअली जो आप जानते हो, राइट। आरबीएल बैंक को देख लेता हूँ। आरबीएल बैंक क्या सच में जो लास्ट ईयर ऑफ trading था 2023 पे, तो क्या ग्रीन कैंडल बनाया था, ओपन इक्वल्स टू लो। देखो ओपन इक्वल्स टू लो बनाया, तो ये सिंपल सा हमारा एक, एक, एक पॉइंट जो कैप्चर कर पा रहे थे 271, मतलब 8 पॉइंट का हम इजिली कैप्चर कर पाए। अगर रेंज देखते हैं ना, मतलब वीक टू वीक का रेंज देखोगे 271 का एंट्री प्राइस है एंड लेट से 284 का है, मतलब 13 पॉइंट का मुझे ये एक पॉइंट में गेन कर पाया, राइट। ये सिंपल सा हमारा एनालिसिस है। अब देखो इस पे क्या है ना, मतलब मल्टीपल stocks है, मल्टीपल stocks है। आप देखोगे JSL, Kamla hotel, KM sugar, Kota, अगर इसको रन करोगे ना, सिंपल सा ओपन इक्वल्स टू लो, लो और series बिलोंग करता है इक्विटी से, तो हमें वो स्टॉक सिंपल से स्कैन करके दो। ये हमारा, ये हमारा एक प्योर एनालिसिस है जो सिंपल इंट्राडे डेटा पे बिलोंग करता है। एक और स्टॉक चूज कर लेता हूँ, हिंदुस्तान जिंक, राइट। क्या जो हमारा जो एनालिसिस है ये हिंदुस्तान जिंक सही बता रहा है, राइट। मतलब open equals to low price क्या है, देखो है तो open equals to low price है। अगर इस पॉइंट पे अगर हम बाई करते हैं 313 पे बाई करते हैं and stop loss like it's इस पॉइंट पे 310 पे, मतलब 6 से 7 पॉइंट का स्टॉप लॉस, और जो हमें, हमें एक्चुअल पे जो अर्निंग होता पॉइंट गेन करते 313 एंड लेट से 322, मतलब मोटा मोटी आपके पास 9 पॉइंट का आप कैप्चर कर पाए, राइट। मतलब ठीक है, मतलब हमारा जो एनालिसिस है बाई कंडीशंस का वो ये इजिली डिफाइन कर दिया, राइट। तो बाई स्टॉक ये है। अब हमारा जो एनालिसिस है ना, अब हम इसको क्या करते हैं, ये तो कंडीशन नंबर 1 आ गया। अब देखो इसमें क्या ना कि इसमें वो, वो स्टॉक है जिसपे हम कभी इसका नाम नहीं सुने, राइट। जैसे आप देखोगे ये कौन सा है, क्रिएटिव आई, राइट, इसका नाम नहीं सुने। एंड लेट से मैं वो स्टॉक को परचेस करना चाहता हूँ ना जिसका जो एंट्री प्राइस है, मतलब जो प्राइस है ना वो एटलीस्ट 50 के ऊपर है एंड जो ओपन प्राइस है वो ग्रेटर देन 50 रहे। मैं थोड़ा सा और फिल्टर करना चाहता हूँ कि मेरे पास ज़्यादा कैपिटल नहीं है, तो मैं, मैं क्या करूँगा, लिमिट में ही बाय करूंगा। तो देखो हमारा लिमिट हो गया। तब देखो जो मेरे पास स्टॉक परचेज आ रहा, मोतीलाल ओ एफ एस आ रहा है, नहार कैप आ रहा है, नेक्स्ट फिफ्टी आ रहा है, मतलब जितने हैं, लाइक अगर मैं हंड्रेड के ऊपर अगर फिल्टर करता हूँ, हंड्रेड के ऊपर वो स्टॉक लाओ जो ये कंडीशन जो, जो हमारा स्ट्रैटेजी जो है उसको सेटिस्फाई करता है, राइट। तो देखो हमारे पास ये फिल्टर करके ला रहा है। मैं एक, एक दो चेक भी कर लेता हूँ। टिमकेन, क्या टिमकेन सच में ये है? देखो टिमकेन, ये स्टॉक है टिमकेन, ये ओपन इक्वल टू लो पे सेटिस्फाई कर रहा, तो ये हमें एक पॉजिटिव, मतलब जो अगर पॉइंट है देखोगे 3200 का ये ओपन प्राइस है और तीन हज़ार दो सौ इक्यावन का, तीन हज़ार चौसठ का, तीन हज़ार दो सौ चौसठ का, मतलब 64 पॉइंट ये गेन कर पाया। मतलब स्टॉक बेसिस पे हम इसको स्कैन कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, एक अच्छा सा एनालिसिस और स्टडी पर्पस पे हम इसको यूज कर सकते हैं, राइट राइट। तो हमारा जो ये जो कंडीशन है कैसे की है, हम एनएसई भाव कॉपी डेटा को ले रहे हैं, एनएसई भाव कॉपी का डेटा ले रहे हैं। सिंपल सा हमारा जो फिल्टर का कंडीशन है ना, वो स्टॉक चूज करके लाओ जिसका ओपन इक्वल्स टू लो है और जो सीरीज जो बिलोंग करता है इक्विटी और जिसका प्राइस कम से ओपनिंग प्राइस हंड्रेड से ऊपर है, तो वो स्टॉक मुझे वो बता, तो ये बता रहा है, राइट। अब सेम चीज है, अगर लेट से कंडीशन टू है, अब मैं कंडीशन जो टू है, अब मैं सपोज करो कंडीशन टू है, मैं सेल करना चाहता हूं, कंडीशन टू पे सेल करना चाहता हूं, तो इसका जो कंडीशन होगा हमारा, देखो कंडीशन टू सेल, राइट। देखो ओपन, अब जो सेल का कंडीशन है ना, ये होना कैसा चाहिए, मैं इसको फ्री स्टाइल पे आप लोग को बता देता हूं। देखो ये जो कंडीशन टू है ना, अब मैं देखो बाई साइड का स्टॉक तो मैं एक, एक बकेट पे तो स्टोर करवा ले रहा हूं, राइट। अब हम नीचे साइड का स्टॉक को फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो वो हमारा लॉजिक क्या है, सिंपल सा लॉजिक है। अगर open price, open price equals to equals to high की इक्वल है तो आप बाई करोगे, मतलब आप सेल करोगे, मतलब आपका जो थॉट प्रोसेस क्या है, आप हमारा जो एनालिसिस है वो स्टॉक नीचे जाना चाहिए, ये एनालिसिस है। अगर open equals to high price है तो नीचे जाना चाहिए, राइट। तो देखो हाई है, लेट्स से मैं इसको अभी कुछ नहीं कर रहा हूँ, ये जो कंडीशन नंबर वन है तो मैं इसको कमेंट कर देता हूँ एक बार पे, and stock no, stock name and sell stock. अब देखो अब मैं इसको रन करूंगा ना, तो इंस्टेड ऑफ बाय स्टॉक अब हमारे पास सेल का जितने सारे स्टॉक्स है जो कंडीशन सेटिस्फाई करता है वो सारे आ गए, राइट। तो इसमें टाइटन भी है, ये तो काफी फेमस स्टॉक है, मैं इसको भी एक बार देख लेता हूँ। लाइक ये तो फेमस स्टॉक है टाइटन, मैं इसको एक बार चार्ट पे देख लेता हूँ, राइट। टाइटन क्या ये सच में ऐसा था? हाँ देखो ओपन इक्वल्स टू हाई है, ओपन इक्वल्स टू हाई है, तो एक रेड कैंडल ये मुझे बना के दे रहा है, राइट। मैं कुछ और स्टॉक्स को भी स्कैन कर लेता हूँ।
ये तो मैं सेम डेटा पे मतलब यूपीएल को देख लेता हूँ। क्या सच में यूपीएल था क्या? I think ये 29 दिसंबर का सारा है, लाइक लास्ट trading डे। तो आप देखोगे क्या रेड कैंडल बनाया, हाँ बनाया। अगर इस पर मैं एंट्री करता हूँ स्टॉप लॉस से, लेट से मैं कल का स्टॉप लॉस कुछ पाँच पॉइंट ऊपर का देता एंड जो एंट्री एंट्री प्राइस हो जाता 592 पे एंड जो रेंज मुझे दे रहा है 592 से 585, मतलब सेवन पॉइंट का मुझे ये दे रहा है, राइट। मेरे पास स्टॉक लिस्ट पे वो स्कैनिंग हो पा रहा है, राइट। तो ये हो गया हमारा एनालिसिस बाई साइड का, सेल साइड का। तो हमारा जो कॉलिंग बिहेवियर है, राइट, कॉलिंग बिहेवियर क्या, एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन है, तो हम इनसाइड फंक्शन को कॉल नहीं कर रहे, हम सिर्फ स्टार्ट trading को कॉल कर रहे हैं। ये स्टार्ट trading एक रिस्पॉन्सिबल ले रहा है कि जो हमारा ये एक, एक और फंक्शन है इसके अंदर उसको भी ये कॉल कर रहा है, राइट। अब मैं इसके बाद क्या कर रहा हूँ, प्रिंट trading ओवर, सिंपल से कमांड प्रिंट करवा रहा हूँ, trading is over, right. ये हमारा सिंपल सा एक प्रोटोटाइप हो गया, राइट, प्रोटोटाइप। इसमें हम जो रीड फीड एज भाव कॉपी है, ये फंक्शन रिस्पॉन्सिबल है, एक, एक सीएसवी फाइल को रीड करेगा जिसमें सारे स्टॉक्स का ओपन हाई लो क्लोज सारा लिस्टेड है, राइट, सारा मेंशन्ड है, और उसमें हम कुछ एनालिसिस कर रहे हैं। एनालिसिस क्या है, सिंपल सा हमारा है, अगर open price equals to equals to अगर हाई है, हाई है तो हम सेल साइड वाले स्टॉक पिक करेंगे, अगर open equals to low price है तो हम वो स्टॉक को पिक करेंगे जो सेटिस्फाई करता है हमारा कंडीशन, राइट। तो ये दो कंडीशंस पे हम स्टार्ट trading. अब देखो इसको रन करोगे ना, रन करोगे तो हमारा ये आ जाता है, ऑलराइट। हमारा क्या आ गया, ये एक फंक्शन है start trading, example number ten call होगा और उसके बाद स्टार्ट trading के बाद हमारा ये trading is over message आ गया, मतलब हमारा ये प्रोटोकॉल है। अब सपोज करो, I think ये वीडियो काफी लंबा हो जा रहा है, तो I think दो घंटा से ज्यादा का हो जाएगा, तो मैं क्या करता हूँ ना, इस वीडियो पे यहीं तक। अगर आप लोग को सच में इंटरेस्टेड है इस तरह का कॉन्सेप्ट अगर जानने पे, अगर खुद एक्सप्लोर करने पे, क्योंकि मैं, मैं एक भी डेटा के लिए कुछ प्राइसिंग पे नहीं किया हूँ, सारा free of cost data available है, उसको यूज कर रहा हूँ, एनालिसिस कर रहा हूँ, और एक अप्रोच से मतलब बेबी स्टेप से हम सारा मूव करते जा रहे हैं। ऐसा नहीं कि हायर लेवल पर डायरेक्टली जंप कर गए। एग्जाम्पल नंबर टेन से पहले एग्जाम्पल नंबर नाइन तक मैं कंटिन्यू किया हूँ और सारा एक फंक्शंस को ही मैं मोस्टली यूज कर रहा हूँ, राइट, एक फंक्शन से। उससे क्या हो रहा है, हमारा एक बेस बन जा रहा है। I think इस वीडियो पे मैं यहीं तक कंप्लीट करना चाहता हूँ, मैं अननेसेसरी वीडियो लेंथ को बढ़ाना नहीं चाहता, लेकिन आप लोग को इंटरेस्टेड है अगर बैक टेस्टिंग को जानने के बारे में, जैसा मैं स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो बताया था कि मैं वीक में एक बैक टेस्टिंग का स्टार्ट कर सकता हूँ, वो तभी स्टार्ट करूंगा ना जब इस वीडियो पे लाइक कम से कम हंड्रेड प्लस होना चाहिए, मतलब हंड्रेड प्लस हो, कमेंट मैक्सिमम से मैक्सिमम, राइट। तभी देखिए मुझे मोटिवेशन चाहिए, तो मोटिवेशन मुझे ये दो, ये दो फील्ड मुझे दे देगा, एंड हो सके तो आप लोग अगर शेयर करते हो, राइट, तो वो भी मेरे लिए एक फ्रूटफुल हो जाएगा।
ऑलराइट, तो ठीक है, इस वीडियो में मैं यहीं तक। नेक्स्ट वीडियो पे हम टोटली back testing के बारे में डेप्थ में एनालिसिस करेंगे, राइट। एक टोटली डेप्थ फील्ड पे हम जाएंगे जहां पर क्लास ओरिएंटेड डिजाइनिंग करेंगे। अभी जितना मैं पढ़ाया हूं ना सारा फंक्शन ओरिएंटेड है, अब मैं क्लास ओरिएंटेड बनाऊंगा। ये क्या होता है, ठीक है, क्लास ओरिएंटेड पे सारा डिजाइनिंग चलेगा हमारा। तो अगर आप लोगों को ये नॉलेज चाहिए back testing का, तो बस ये दो प्रोसेस जितना ज्यादा करोगे उतना मुझे मोटिवेशन मिलेगा और उतना अच्छा कंटेंट मैं आप, आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, राइट। ठीक है, thank you.